गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज हम लोग linear equation in two variable के लास्ट और FINAL CHAPTER पे पहुँच चुके हैं और मैं ये आप लोगों से एज्यूम करता हूँ कि आप लोगों ने इसके पहले के पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री तीनों आप देख चुके होंगे, तभी आप इस लेक्चर की तरफ बढ़िएगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको और बता देना चाह रहा हूँ कि ये जो पार्ट फोर है आपके linear equation in two variable का, इसके अंदर हम लोग वर्ड प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। और वर्ड प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, मतलब आपको अब इक्वेशन नहीं, आपको वर्ड या मतलब किसी सेंटेंस में चीज़ें दी गई होंगी और उनसे आपको इक्वेशन बनानी होगी। जैसे तीन टेबल और चार चेयर का दाम इतना है, दो टेबल और पाँच चेयर का दाम इतना है, तो एक टेबल और एक चेयर का दाम कितना होगा। हमारा प्रिंसिपल इतना है, इंटरेस्ट इतना है, तो रेट कितना होगा। स्पीड को इतना बढ़ा दें, स्पीड को इतना घटा दें, तब हमें क्या मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें जो हमने अभी तक पिछले तीन लेक्चर में सीखी, अब हम उसका इम्प्लीमेंटेशन वर्ड प्रॉब्लम के ऊपर करेंगे। तो आइए अब हम लोग लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं और मैं ये आशा करता हूँ कि आप लोग लेक्चर पूरा अंत तक देखेंगे, क्योंकि अगर आपको पहले के तीन पार्ट समझ में आ गए हैं तो ये चौथा पार्ट आपको देखना अनिवार्य है या ज़रूरी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम के ऊपर से कई सवाल बनते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। टू डिजिट नंबर को रिवर्स कर दिया, थ्री डिजिट नंबर को रिवर्स कर दिया, सम ऑफ द डिजिट्स क्या होते हैं, इनकम और एक्सपेंडिचर हमारी बढ़ गई तो सेविंग क्या होगी, ये सारी चीज़ें हम लोग इसके अंदर देखेंगे। तो आप लोग संयमता से बैठिए, अपना कागज़ कलम उठा लीजिए और मेरे साथ पूरा लेक्चर अंत तक देखिए, ठीक है। तो आइए अब हम लोग लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो हम लोग लीनियर इक्वेशन के फाइनल पार्ट पे आ चुके हैं और हमने इसके पहले आपको लीनियर इक्वेशन पे तीन पार्ट हमने आपको दे दिया है और वो तीनों पार्ट में आपने ग्राफिकली, एल्जेब्रिकली, सब्सटीट्यूशन, एलिमिनेशन और भी कई तरीके से जो सवाल बनते हैं उनके बारे में आपने पूरी जानकारी ली, ठीक है। तो अब जो हमारे पास लास्ट पार्ट है वो इन्हीं तीनों चीज़ों का एप्लीकेशन है। तो इसका मतलब मैं पार्ट फोर में अगर मैं आपसे डिस्कस करूँगा तो मैं आपसे वर्ड प्रॉब्लम के बारे में बात करूँगा। किसके बारे में बात करूँगा? Word problems. तो ये वाला चैप्टर आपके वर्ड प्रॉब्लम्स के ऊपर है और इसके बाद हम लोग फाइनल में या इसी लेक्चर में हम लोग रिकैप के रूप में कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप में देख लेंगे और अपने इस चैप्टर को आज हम लोग क्लोज कर देंगे। और मैं आप लोगों का वो कमेंट भी चाहता हूँ कि आपको ये लेक्चर कैसे लग रहे हैं, क्या इसमें कोई त्रुटि है या आपको समझने में दिक्कत हो रही है, इन सब चीज़ों के बारे में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो वर्ड प्रॉब्लम में बढ़ने से पहले हमें सबसे पहले हर टाइप के वर्ड प्रॉब्लम देखने हैं और हमें एक चीज़ और समझनी है कि ये चैप्टर आपका linear equation in two variable है, तो इसका मतलब जो इसके अंदर आपके वर्ड प्रॉब्लम आएंगे उनके अंदर दो अननोन के बारे में जिक्र होगा, दो अननोन के बारे में जिक्र होगा। जैसे मैं कहूँ कि दो टेबल और तीन चेयर का दाम इतना है, पांच टेबल और तीन चेयर का दाम इतना है, तो एक टेबल और पांच चेयर का दाम कितना होगा। दूसरा मैं आपसे कह सकता हूँ कि मेरी डिस्टेंस, स्पीड, टाइम, इनमें से दो चीज़ दी हो, एक चीज़ ना दी हो। इस टाइप से आपकी चीज़ें बनेंगी जो हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे। तो आइए हम लोग लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, तो हमारे पास अगला क्वेश्चन जो है वो है a person invested some amount, a person invested some amount at the rate of twelve percent per annum. एक पर्सन ने कुछ अमाउंट बारह परसेंट पे इन्वेस्ट किया और कुछ अमाउंट उसने दस परसेंट पे इन्वेस्ट किया और इससे उसको एक साल में एक सौ तीस रुपये का इंटरेस्ट मिला। तो ये मेरे ख्याल से क्वेश्चन सिंपल इंटरेस्ट का है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि सिंपल इंटरेस्ट होता है आपका P R T upon hundred. P क्या है प्रिंसिपल, आर क्या है रेट और टी क्या है टाइम और आई है मेरा इंटरेस्ट। तो अब ये बोल रहा है कि उसने दो जगह पे इन्वेस्ट किया, एक उसने बारह परसेंट पे किया कोई ए अमाउंट और एक उसने दस परसेंट पे किया कोई दूसरा अमाउंट। ये दोनों अमाउंट अलग-अलग हैं क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा बोल रखा है। ठीक है, तो अगर मुझे पहले वाले का सिंपल इंटरेस्ट निकालना हो तो प्रिंसिपल मेरा ए है, बारह परसेंट मेरा क्या हो गया रेट, और टाइम मुझे कितना बोल रहा है ईयरली इंटरेस्ट, मतलब एक साल। तो इसका मतलब ट्वेल्व ए बाय हंड्रेड मेरा एक आ गया इंटरेस्ट। जो दूसरा अमाउंट था वो दस परसेंट पे था, तो वो हो गया आपका टेन बी बाय हंड्रेड, और उसमें भी ईयरली इंटरेस्ट बोला था तो टाइम उसमें भी हम लोग एक ही लेंगे। और इन्होंने साफ-साफ बता रखा है कि दोनों मिला के आपको टोटल कितना मिल रहा है, 130। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई? तो हम देख रहे हैं कि हम क्वेश्चन को उसी तरीके से बना रहे हैं जिस तरीके से वहाँ पे दिया गया है, ठीक है। दूसरा देखो, ये उसी क्वेश्चन में बोल रहा है, if he had manage the amount invested, if he had change the amount invested, अगर वो जो अमाउंट उसने परसेंट पे, जैसे यहाँ पे इन्होंने बोला है कि 12% पे उसे ए और 10% पे उसे बी मिल रहा है, तो हमें पहले उन्होंने क्वेश्चन में बोला कि 12% पे आपको ए अमाउंट जो आपने एक प्रिंसिपल लिया है वो 12% पे है और 10% पे दूसरा अमाउंट है। उसके बाद इन्होंने बोला कि आपके क्वेश्चन को इन्होंने चेंज कर दिया और इन्होंने बोला कि अगर हम जो रेट परसेंट पे जो हमने प्रिंसिपल लिया है वो चेंज कर दें तो मतलब अब आपका 12% पे बी है और 10% पे आपका ए है। और उसका भी इन्होंने बताया कि he would have received four more as interest, मतलब अगर पहले जब उसको 130 टोटल मिल रहा था तो अब उसको कितना मिल रहा है, 134। तो देखिए इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे। आपको सबसे पहले twelve A by hundred plus ten B by hundred equal to one thirty मिला। दूसरे में आपको मालूम है 12% पे मेरा बी है, तो इसका मतलब अब हो जाएगा ट्वेल्व बी बाय हंड्रेड। अब मैं बी को बी के नीचे ही लिख रहा हूँ ताकि मुझे आसानी हो, और 10% पे मेरा ए है क्योंकि हाँ उन्होंने बोला कि आपने अमाउंट इन्वेस्ट जो है वो दूसरे केस में चेंज कर दिया, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका टेन ए बाय हंड्रेड और आपका इंटरेस्ट चार ज़्यादा मिल रहा है तो कितना हो गया एक सौ चौंतीस, वन थर्टी फोर। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत? मेरे ख्याल से किसी चीज़ में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन आपका बारह बटा सौ, दस बटा सौ और दस बटा सौ, बारह बटा सौ दोनों में आ रहा है। और इस टाइप के मैंने आपको क्वेश्चन करवा रखे हैं। आप क्या करिए, एक बार दोनों को जोड़ दीजिए और एक बार दोनों को घटा दीजिए। तो बारह दस कितना होता है, बाईस, ट्वेंटी टू अपॉन हंड्रेड, और यहाँ पे भी आपको बारह दस बाईस ही मिलेगा। A plus B equal to एक सौ तीस और एक सौ तेरह तेरह छब्बीस दो सौ चौंसठ, ठीक है, दो सौ चौंसठ। तो आपको ए प्लस बी की वैल्यू कितनी मिल गई, बाईस को बाईस एक कम बाईस, बाईस दूनी चौ चौवालीस, ठीक है, बाईस एक कम बाईस, बाईस दूनी चौवालीस, तो आपको ए प्लस बी की वैल्यू मिल गई बारह सौ। ये सौ का इंटू हो जाएगा, ट्वेंटी टू से ये कटेगा तो बारह हो जाएगा और बारह सौ। ए प्लस बी की वैल्यू कितनी मिल गई, बारह सौ। कोई दिक्कत आपको?
दूसरा मैंने बोला बारह दस में से उसको घटा दीजिए, तो घटाने का मतलब ये हुआ, आप ध्यान रखिएगा ए प्लस बी आपको बारह सौ मिला है जो हमने निकाल लिया, और जो दूसरा जो केस है वो ये है, आप घटाइए, बारह में से दस गया कितना बचा, दो, तो ये हो गया टू ए बाय हंड्रेड, और दस में से बारह गया दो, minus two B by hundred, और एक सौ तीस में से एक सौ चौंतीस गया तो माइनस फोर। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? तो यहाँ से आपका टू कॉमन निकल जाएगा और अंदर क्या बच जाएगा, A minus B upon hundred, और वहाँ पे जो माइनस फोर है वो अगर टू से डिवाइड करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, माइनस टू, और ये ख़त्म हो जाएगा। तो आपको ए माइनस बी की वैल्यू अब कितनी मिल गई, माइनस दो सौ। तो ए प्लस बी की वैल्यू आपके पास बारह सौ है और ए माइनस बी की वैल्यू आपके पास माइनस दो सौ है। तो आप ए और बी दोनों प्रिंसिपल अमाउंट निकाल लेंगे। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? आगे चलिए, अगला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आपके पास दो इनकम है जो नाइन रेशियो सेवन की फॉर्म में है। जब भी भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें रेशियो की बात हो, जैसे इन्होंने बोला कि इनकम का रेशियो नाइन रेशियो सेवन की फॉर्म में है, तो इसका मतलब आपका एक इनकम नाइन एक्स है और एक इनकम सेवन एक्स है। ये चीज़ें आपको पता होंगी अगर आप रेशियो प्रोपोर्शन पढ़े होंगे। नाइन रेशियो सेवन मतलब यही हुआ कि उनका अनुपात या उनका आप जब डिवाइड करेंगे तो उसमें आपको नाइन बाई सेवन रेशियो मिलेगा। ठीक है, तो इन्होंने बोला कि इनकम का रेशियो नाइन रेशियो सेवन है और एक्सपेंडिचर, अब मुझे मालूम है एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा होता है, और खर्चा जो है उसका भी इन्होंने कुछ रेशियो दे रखा है। ठीक है, उसका भी इन्होंने कोई रेशियो दे रखा है, मान लीजिए फोर रेशियो थ्री दिया है। अब क्या मैं इसको भी फोर एक्स और थ्री एक्स ले सकता हूँ अगर ये इसी सेम क्वेश्चन की चीज़ हो? आपने इनकम को अगर एक्स के टर्म में माना है और एक्सपेंडिचर मेरी अलग क्वांटिटी है तो मैं इसको अलग चीज़ ही लूँगा, तो मैं यहाँ पे लूँगा फोर वाई और थ्री वाई। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत? तो आपको एक चीज़ समझ में आई कि इनकम आपकी है पहले वाले की नाइन एक्स और दूसरे वाले की है सेवन एक्स, एक्सपेंडिचर आपका पहले वाले का है फोर वाई और दूसरे वाले का है थ्री वाई। ठीक है, अगर मुझसे कोई सेविंग पूछे क्या होगा तो मैं बोलूँगा इनकम में से अगर एक्सपेंडिचर घटा देंगे तो हमारी सेविंग आ जाएगी। तो पहले वाले की सेविंग कितनी आई, nine x minus four y, और दूसरे वाले की सेविंग कितनी आई, seven x minus three y. और इन्होंने बोला है कि दोनों बंदे दो सौ रुपया ही सेव करते हैं, तो इसका मतलब इन दोनों की वैल्यू किसके बराबर है, दो सौ के। अब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेंगे।
नाइन इंटू एक्स करेंगे तो आपको पहले वाले की इनकम मिल जाएगी, सेवन इंटू एक्स करेंगे तो दूसरे वाले की इनकम मिल जाएगी, फोर इंटू वाई करेंगे तो पहले वाले का एक्सपेंडिचर मिल जाएगा, थ्री इंटू वाई करेंगे तो दूसरे वाले का एक्सपेंडिचर मिल जाएगा। और पहले वाले की सेविंग आपको 200 दे रखी है और दूसरे वाले की भी सेविंग आपको 200 दे रखी है। तो यही आपका ये क्वेश्चन था जो आप समझ गए, ठीक है। आगे देखिए, और हमें ध्यान रखना है यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन में each of them saves 200 per month दिया है। आप पर मंथ वो 200 रुपया सेव करता है और आपसे मंथली इनकम पूछा है, तो 200 पर मंथ वो सेव करता है और मंथली इनकम पूछा है तब तो सही है। लेकिन अगर वो आपको बोलता कि वो 1200 पर ईयर सेव करता है और आपको मंथली इनकम निकालनी है, तो मंथली इनकम के लिए आपको मंथली सेविंग पता होनी चाहिए। तो आप 1200 में 12 का भाग देते और बताते कि सर 100 रुपया पर मंथ वो सेव करता है। तो क्वेश्चन को हमेशा देखते रहिएगा कि क्वेश्चन में कहाँ क्या-क्या चीज़ें लिखी गई हैं, ठीक है। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन जो आपके पास है, उन्होंने बोला कि एक ट्रायंगल ए बी सी है जिसके अंदर आपको ट्रायंगल ए बी सी दे रखा है, जिसके अंदर इन्होंने बोला है कि angle C equal to three angle B है और equal to two angle A plus angle B है, ठीक है। तो मैं अपने मन से यहाँ पे इनको एक्स, वाई और जेड मान लेता हूँ, ठीक है। तो अगर मेरी ये क्वेश्चन अब बदले तो किसमें बदल जाएगा, z equal to three y equal to two bracket में एक्स प्लस वाई, कुछ ये हो जाएगा। मैंने बस उन चीज़ों को मान लिया और मैंने आपको बता दिया। तो इसका मतलब आपके पास आ गया z equal to three y equal to two bracket में एक्स प्लस वाई। और आपको ये भी पता है कि हमने ए को एक्स माना है, बी को वाई माना है और सी को जेड माना है, ठीक है। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। हमें मालूम है x plus y plus z तीनों एंगल का सम मिला के कितना होता है, 180। तो यहाँ से अगर मैं x प्लस वाई की वैल्यू निकालना चाहूँ तो मुझे कितनी मिल जाएगी, 180 माइनस जेड।
कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? अगर आपको x plus Y की वैल्यू 180 माइनस जेड मिल गई है और आपके पास यहाँ पे एक जेड मौजूद है और ये x plus Y आपको दिख रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, इन दोनों का इस्तेमाल कर लेता हूँ। और इन दोनों का अगर मैं इस्तेमाल करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, देखिए जेड को मैंने जेड रहने दिया इक्वल टू टू इंटू और x plus Y की वैल्यू मुझे कितनी मिली है, 180 माइनस जेड, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, ये माइनस टू जेड इधर जाके थ्री जेड हो जाएगा और यहाँ पे टू इंटू वन एट्टी बच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको जेड की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, थ्री सिक्स जा एटीन, वन ट्वेंटी। तो आपका एंगल सी कितना है, वन ट्वेंटी। अब अगर आप जेड की जगह पे वन ट्वेंटी रख देंगे तो आपको वाई की वैल्यू मिल जाएगी, तीन का डिवाइड करें तो चालीस, तो इसका मतलब आपकी वाई की वैल्यू या एंगल बी की वैल्यू कितनी आ गई, चालीस। अब आप चाहे 120 को two x plus y, y की वैल्यू आपको पता ही चल गई है चालीस है, जेड की वैल्यू आपको 120 पता ही है, तो 120 और 40 कितना हो गया, 160। हमें मालूम है ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180। तो 180 में से आप 160 घटा दीजिए, आपको ए की भी वैल्यू मिल जाएगी। देखिए आपको यही चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, ये देखिए एंगल ए बीस, एंगल बी चालीस और एंगल सी एक सौ बीस। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे आइए, इन्होंने बोला कि आपके पास एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है और उसमें ए बी सी डी आपको दिया हुआ है, ठीक है, और आपसे पूछा है कि इसमें एक्स वाई की वैल्यू निकालो या चारों एंगल पता करो। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता क्या है। अगर मैं यहाँ ए, यहाँ बी, यहाँ सी और यहाँ डी लिखूँ, चार पॉइंट है तो ये हो गया क्वाड्रिलेटरल। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की सबसे मेन कंडीशन ये होती है कि आपका ए प्लस सी 180 के बराबर होता है और बी प्लस डी वो भी 180 के बराबर होता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके अपोजिट एंगल का सम 180 होता है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में। अब आप आ जाइए क्वेश्चन पे। इन्होंने बोला साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल दिया है और आपको ए बी सी डी अलग अलग करके दिया हुआ है, तो आप देख लीजिए ए आपको ए आपको टू एक्स माइनस वन दिया है, ठीक है, ए आपको टू एक्स माइनस वन दिया है, बी आपको वाई प्लस फाइव दिया है, सी आपको टू वाई प्लस फिफ्टीन दिया है और डी आपको फोर एक्स माइनस सेवन दिया है। तो इन्होंने देखिए जब हम ए बी सी डी लिखते हैं तो हमें उसमें A plus C one eighty मिलता है और B plus D one eighty मिलता है। तो देखिए ए प्लस सी को वन एट्टी दिखाया, बी प्लस डी को वन एट्टी दिखाया। आपकी दो इक्वेशन, दो अननोन, आंसर आ गया। आपका जो भी एक्स और वाई का वैल्यू आएगा वो आंसर नहीं होगा। आपसे पूछा वो एंगल सी की वैल्यू कितनी होगी, तो एंगल सी कितना दिया है, टू वाई प्लस फिफ्टीन। अब आप इसमें ये वाई की वैल्यू पुट करेंगे, टू से इंटू करेंगे, पंद्रह जोड़ेंगे, तब जाके आपको एंगल सी मिलेगा, क्योंकि एंगल सी आपको टू वाई प्लस फिफ्टीन दिया है, ना कि वाई दिया है। डी आपको फोर एक्स माइनस सेवन दिया है, तो फोर में जब एक्स का इंटू करेंगे और सात घटाएंगे तब जाके आपको एंगल डी मिलेगा। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे आइए, आगे के जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं टाइम एंड वर्क के। तो आप इसमें ज़्यादा घुसने की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप इतना समझ लीजिए कि अगर हमें बस इतना ध्यान रखना है कि कभी भी कोई समेशन होता है टाइम एंड वर्क का, समेशन मतलब जोड़ना, तो हम एक दिन के हिसाब से जोड़ते हैं। या मैं ये कहूँ कि अगर ए वाला बंदा किसी काम को एक्स दिन में ख़त्म करता है तो इसका मतलब वो एक काम, एक यूनिट काम, एक यूनिट काम मतलब कि एक पूरा काम वो एक्स दिन में ख़त्म करता है, तो उसके एक दिन का काम कितना हुआ, वन बाय एक्स। यहाँ तक दिक्कत? तो आपको ये एक पॉइंट हमेशा ध्यान रखना है कि ध्यान से समझिएगा, अगर ए किसी काम को आठ दिन में ख़त्म करता है तो ए के वन डे वर्क कितना होगा, वन डे वर्क। हमें मालूम है वर्क पूरा एक होता है, एक काम पूरा एक। अब इसमें मैं जितना ज़्यादा आधा चौथाई लगाते जाऊंगा उतना काम मेरा पार्ट ख़त्म होते जाएगा। तो कहने की बात ये हुई कि अगर ए किसी काम को आठ दिन में ख़त्म करता है तो ए के एक दिन का काम कितना होगा, तो आप बोलोगे सर वन बाय एट। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है, दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि आपका जो मैन होते हैं वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम होते हैं। कहने की बात ये हुई कि जितने ज़्यादा आदमी उतना कम काम, ठीक है, जितने ज़्यादा आदमी उतना कम काम। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब यही होता है कि एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा। तो कभी भी आपको इन्वर्सली प्रोपोर्शनल वाली चीज़ें आती हैं, जैसे हमें मालूम है कि जितनी ज़्यादा आप स्पीड बढ़ाएंगे उतना कम आपका टाइम लगेगा। तो इसका मतलब speed is inversely proportional to time. तो आप लोग इसे लिखते हैं S one T one equal to S two T two. S one अगर मेरी पहली वाली स्पीड है और एस टू मेरी दूसरी वाली स्पीड है, तो अगर मेरा S one is greater than S two है तो मेरा T one is smaller than T two होगा। ठीक है, जिसकी स्पीड ज़्यादा होगी उसको टाइम कम लगेगा। तो यही कुछ चीज़ें हमें यहाँ पे बोली गई हैं। आपसे किसी ने बोला, ध्यान से समझिएगा, आपसे किसी ने बोला कि दो आदमी, दो आदमी अगर चार यूनिट काम करते हैं एक दिन में, तो चार आदमी ज़्यादा काम करेंगे उतने ही दिन में कि कम? तो आप बोलोगे कि सर अगर आपने आदमी बढ़ा दिया और टाइम वही है तो हमारे चार आदमी ज़्यादा काम करेंगे। तो इसका मतलब मैन जितने ज़्यादा होंगे उतने ज़्यादा आपका काम होगा। तो हम बोलते हैं कि आदमी जो है वो वर्क के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, अब इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करके मैं आपको क्वेश्चन इस टाइप से आते हैं कि अगर ए किसी काम को छः दिन में ख़त्म करता है और बी किसी काम को आठ दिन में ख़त्म करता है, तो ए प्लस बी मिलकर उस काम को कितने दिन में ख़त्म करेंगे। तो हमें मालूम है कि अगर ए किसी काम को छः दिन में ख़त्म करता है तो उसके वन डे वर्क कितना हुआ, वन बाय सिक्स। बी का वन डे वर्क कितना हुआ, वन बाय एट। और हमें हमेशा ध्यान रखना है कि आपके वन डे वर्क ही जुड़ते हैं। मतलब कहने की बात ये हुई, A's one day work plus B one day work equal to A plus B one day work. आप ये नहीं कह सकते कि ए किसी काम को छः दिन में ख़त्म किया, बी किसी काम को आठ दिन में ख़त्म किया, तो ए प्लस बी उस काम को चौदह दिन में ख़त्म करेंगे। ऐसा हम क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि आपको मालूम है कि अगर ये दोनों बंदे अलग-अलग छः और आठ दिन में काम ख़त्म कर रहे हैं तो एक साथ अगर काम करेंगे तो ज़्यादा दिन में थोड़ी ना ख़त्म करेंगे, कम दिन में ख़त्म करेंगे। ठीक है, तो इसीलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपको चीज़ें हमेशा इस टाइप से लेनी है, one upon A plus one upon B equal to one upon A plus B. ठीक है, यहाँ तक समझ में आई बात। अब देखिए क्वेश्चन बोला गया है आठ आदमी और बारह लड़के, eight man and twelve boy, किसी काम को दस दिन में ख़त्म करते हैं। ठीक है, और दूसरा बोला गया है छः आदमी छः आदमी और आठ बॉय किसी काम को चौदह दिन में ख़त्म करते हैं। ठीक है, आपको ये दिया गया है और आपसे पूछा गया है कि एक आदमी और एक लड़का कितने दिन में काम ख़त्म करेगा। तो मुझे सबसे पहले तो पता होना चाहिए, ध्यान से समझिएगा इस बात को। मैं बोलता हूँ कि एक आदमी किसी काम को एक्स दिन में ख़त्म करता है, तो उस एक आदमी के एक दिन का काम कितना हुआ, वन बाई एक्स। अगर मेरा एक आदमी वन बाई एक्स काम ख़त्म करता है तो आठ आदमी ज़्यादा काम ख़त्म करेंगे, तो इसका मतलब आठ आदमी कितना ख़त्म करेंगे, एट बाई एक्स। ठीक है, तो आपके दिमाग में मैंने बता दिया कि आठ आदमी के लिए आपने एक आदमी का कितना माना, एक्स डेज। एक आदमी कितने दिन में काम ख़त्म करते हैं, एक्स दिन में। तो एक आदमी के एक दिन का काम कितना हुआ, वन बाई एक्स। तो आठ आदमी के एक दिन का काम कितना हुआ, एट बाई एक्स। यहाँ तक दिक्कत? तो हमारे पास आठ आदमी हैं, बारह लड़के हैं, और मैंने बोला कि एक आदमी एक काम ख़त्म करता है एक्स दिन में और एक बॉय काम ख़त्म करता है वाई दिन में। ठीक है, तो एक आदमी के एक दिन का काम कितना हुआ, वन बाई एक्स। बारह एक लड़के के एक दिन का काम कितना हुआ, वन बाय वाई। तो आठ आदमी के एक दिन का काम कितना हुआ, एट बाई एक्स। बारह आदमी के, बारह लड़कों के एक दिन का काम कितना हुआ, ट्वेल्व बाय वाई। और इन्होंने बोला कि ये दोनों मिलकर दस दिन में काम ख़त्म कर देते हैं, तो दोनों मिला के कितने दिन में काम ख़त्म करेंगे, कितना काम ख़त्म करेंगे, एक बटा दस। अगर दस दिन में काम ख़त्म करते हैं तो एक दिन का काम कितना होगा, एक बटा दस। यहाँ पे मैंने क्या किया, अगर आप ध्यान देंगे तो ये हो गया मेरा वन अपॉन एम, ये हो गया मेरा वन अपॉन बी और ये हो गया मेरा one upon M plus B, जिसमें मैन है मेरा एम और बी है मेरा बॉय। उसके बाद इन्होंने आठ आदमी बोला तो मैंने आठ चढ़ा दिया और बारह लड़के बोला तो बारह चढ़ा दिया। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, तो इस तरीके से ये सवाल बना हुआ है। आपके पास दो इक्वेशन आएगी, एक बोला है इसने एट मैन और ट्वेल्व बॉय दस दिन में काम ख़त्म करते हैं, और दूसरा बोला ये छः मैन और आठ बॉय चौदह दिन में काम ख़त्म करते हैं। तो मैंने कुछ भी नहीं किया मैंने, बस यही किया, eight by X plus twelve by Y equal to one by ten. X मेरा है एक आदमी के काम कितने दिन में ख़त्म करता है और वाई मेरा है एक लड़का कितने दिन में काम ख़त्म करता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, six by X plus eight by Y equal to one by fourteen. One by fourteen हम लोग इसलिए ले रहे हैं क्योंकि अगर चौदह दिन में काम ख़त्म करता है तो एक दिन में कितना काम ख़त्म करेगा, वन बाय फोर्टीन। आपके पास दो इक्वेशन आ गई है, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने आपको आता ही है। एक्स और वाई की जो वैल्यू निकलेगी उसमें एक्स होगा एक आदमी कितने दिन में काम ख़त्म करता है और वाई जो होगा एक लड़का कितने दिन में काम ख़त्म करता है। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे देखिए, ये क्वेश्चन मैंने सॉल्व किया हुआ है, आप इसको देख भी सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो ये दे रहा है, ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को भी। इन्होंने बोला कि अगर बारह घंटे में दो पाइप किसी चीज़ को भरती है, तो मैंने बोला कि एक मेरी पाइप वन है और एक पाइप टू है, और ये दोनों मिल के कितने दिन में, कितनी देर में भरते हैं, बारह घंटे में। अगर ये दोनों मिल के बारह घंटे में भरते हैं तो क्या पी वन मेरा दस घंटे में भर सकता है? आप बोलोगे नहीं, क्योंकि अगर दोनों मिल के बारह घंटे में भरते हैं तो पी वन जो होगा वो बारह घंटे से ज़्यादा होगा और पी टू भी आपका बारह घंटे से ज़्यादा होगा। चीज़ों को विजुअलाइज करिए, आपको एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा कि क्या बोला जा रहा है, ठीक है। आगे देखिए, बारह घंटे में पाइप दोनों भरती है। अब इन्होंने बोला if the pipe of larger diameter is used for four hour, अगर जिसका जो पाइप मोटी है उसको हम चार घंटे इस्तेमाल करते हैं और जो पाइप पतली है उसे हम नौ घंटे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो आपको बोला कि केवल आधा पूल भरता है, उस समय पे कितना पूल भरता है, केवल आधा फूल भरता है। तो आपको बताना है कि दोनों पाइप अलग-अलग कितने समय में पूल भर देंगे। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, पी वन को हम लोग लार्जर डायमीटर मान लेते हैं, पी वन मेरा लार्जर है, या मैं लिख ही देता हूँ P one is greater than P two, और लार्जर डायमीटर है पी वन का, और मैं बोलता हूँ कि पी वन एक्स घंटे में स्विमिंग पूल को भर देते हैं और पी टू वाई घंटे में स्विमिंग पूल को भर देते हैं, ठीक है।
अब इन्होंने बोला है कि दोनों पाइप मिल के बारह घंटे में भर देते हैं, तो अगर पी वन एक्स घंटे में भरता है तो एक घंटे में कितना भरेगा, one by X. P two पूरा वाई घंटे में भरता है तो एक घंटे में कितना भरेगा, वन बाय वाई। और इन्होंने बताया है कि दोनों मिल के बारह घंटे में भरते हैं तो बारह घंटे में दोनों मिल के भरते हैं तो एक घंटे में कितना भरेंगे, एक बटा बारह। मैं सारी चीज़ एक, एक डे के हिसाब से निकाल रहा हूँ। तो हमें मालूम है कि जब भी, भी आपको पाइप के या टाइम एंड वर्क के सवाल आएंगे तो उसमें आप वन डे वर्क के हिसाब से निकालेंगे, ना कि डेज़ के हिसाब से। तो आपको पता चल गया अगर पी वन मेरा एक्स घंटे में भरता है तो एक घंटे में कितना भरेगा, one by X. P two एक घंटे में कितना भरेगा, वन बाय वाई। और दोनों मिल के बारह घंटे में भरते हैं तो एक घंटे में कितना भरेंगे, एक बटा बारह। तो आपके पास एक इक्वेशन निकल के आ गई ये वाली, ठीक है। और आपको पता है पी वन मेरा एक्स है और पी टू मेरा वाई है। अगला इसने बोला है कि अगर जिसकी डायमीटर बड़ी है उसको मैं चार घंटे खोलता हूँ। अब मेरी बात आप ध्यान से समझिएगा, अगर पी वन वाला एक्स घंटे में पूरी पाइप भरता है तो वो एक घंटे में कितना भरा, वन बाय एक्स। तो चार घंटे में कितना भरेगा, फोर बाय एक्स। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए फोर बाय एक्स प्लस जो छोटी वाली पाइप है उसे नौ घंटे खोला गया। अगर वाई घंटे में पूरा भरता है तो एक घंटे में कितना भरता है, वन बाय वाई। तो नौ घंटे में कितना भरेगा, नाइन बाय वाई। अब यहाँ पे भरने की बात हो रही है। उसके बाद इसने बोला कि अगर चार घंटे और नौ घंटे खोलते हैं तो पाइप आधी ही भरती है। तो मैंने बोला अगर पूरा वर्क मेरे पास वन है तो आधा कितना हो गया, हाफ। दो इक्वेशन आपके सामने हैं, one by X plus one by Y equal to one by twelve और four by X plus nine by Y equal to one by two. इन दोनों क्वेश्चन को आप सॉल्व करिए, आपको पी वन का भी वैल्यू पता चल जाएगा कितने घंटे में भरता है और पी टू कितने घंटे में भरेगा ये भी आपको पता चल जाएगा। यही चीज़ें यहाँ पे लिखी हैं, आप इसको सॉल्व करेंगे आपको यही आंसर मिलेगा, ठीक है। करके मैं आपको दिखाना चाहूँ <clears throat> तो आप पहले वाले में, पहले वाले में चार का इंटू कर दीजिए। पहले वाले में चार का इंटू करेंगे तो यहाँ चार आ गया, यहाँ चार आ गया और चार बटा बारह कितना हो गया, एक बटा तीन। फोर बाई एक्स से four by X cancel, four by Y minus nine by Y कितना हो गया, minus five by Y, minus five by Y equal to one by three minus one by two कितना होगा, one by three minus one by two कितना होगा, तो आपको मिल जाएगा माइनस वन अपॉन सिक्स।
माइनस से minus cancel, y equal to thirty. देखिए आंसर आ गया। तो आप देखिए क्या मेरा y इक्वल टू थर्टी आ रहा है। क्वेश्चन मैंने इसमें दिया नहीं है, लेकिन इस हमें बस दो फॉर्म जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, जो इक्वेशन है वो देख लीजिए। देखिए पहली इक्वेशन है four by x plus nine by y equal to one by two जो हमने निकाली, ठीक है। और दूसरी इक्वेशन है twelve by x plus twelve by y equal to one. लेकिन सर आपने तो ये इक्वेशन नहीं निकाली थी, तो आप अगर इसमें ध्यान देंगे बारह कॉमन निकालेंगे तो one by x plus one by y जो होगा ये ट्वेल्व उधर जाके क्या हो जाएगा, वन बाय ट्वेल्व। तो हमारी भी यही दोनों इक्वेशन निकली थी, लेकिन मैंने आपको और अच्छे तरीके से बताने की कोशिश करी ताकि आपके आंसर आसानी से निकल आए। आप इसको पढ़ेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। और हमें बस इतना ध्यान रखना है कि वन डे वर्क से ही हमारे टाइम एंड वर्क के सवाल निकलते हैं। तो आपको दिन दिया रहेगा, दिन को आप वर्क में बदलिए और आंसर निकाल लीजिए। आगे चलें, आगे देखिए अब हमारे पास कुछ सवाल हैं, इनको हम लोग देख लेते हैं। तो हम अब हम कुछ objective क्वेश्चन देख लेते हैं, ये किस प्रकार से सवाल बनते हैं। तो सातवां क्वेश्चन आप देखिए, इन्होंने पहले ही क्वेश्चन में बोल रखा है ए एम बी एल के बराबर नहीं है। आपको क्वेश्चन में बोला है ए एम बी एल के बराबर नहीं है और आपको दे रखा है A x plus B y equal to C और L x plus M y equal to N, ठीक है। तो आपका क्या सॉल्यूशन होगा ये पूछ रहा है, ठीक है। तो आप पहले तो इन दोनों को जनरल फॉर्म में लाएंगे। तो जनरल फॉर्म में लाने का मतलब क्या हुआ, A x plus B y minus C equal to zero, और दूसरा क्या हो गया, L x plus M y minus N equal to zero. A one by A two कितना निकला, A by L, B one by B two कितना निकला, बी बाई एम, और C one by C two कितना निकला, minus C upon minus N. हमें बोला है A M is not equal to B L, A M is not equal to B L. तो मेरे को मालूम है कि ए एल और बी एम वाली यही चीज़ दिख रही है, और मुझे मालूम है यहाँ पे नॉट इक्वल टू की साइन किस में आती है, यूनिक सॉल्यूशन में। तो आप देख रहे हैं A M is not equal to B L जो कंडीशन है वो किसकी है, यूनिक सॉल्यूशन की। इसका मतलब आपके इसका आंसर क्या होगा, यूनिक सॉल्यूशन। कोई दिक्कत?
अगला क्वेश्चन ये दे रहा है two x plus three y equal to seven, two a x plus a plus b y equal to twenty eight, और आपसे पूछ रहा है कि इसके मैनी सॉल्यूशन हैं तो इनमें से कौन सी कंडीशन सही होगी। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको कुछ भी नहीं करना, मैं आपको बता रखा हूँ। A one A two B one B two C one C two आप निकाल लीजिए। अगर आप निकालेंगे तो आपको क्या मिलेगा, two upon two a, infinitely many solution है तो सारे इक्वल होंगे, three upon a plus b equal to minus seven upon minus twenty eight, ना कि seven upon twenty eight. Cut भले ही जाएगा लेकिन प्रैक्टिस आपको ऐसे ही करनी है कि दोनों माइनस में लोगे आप, माइनस से माइनस कैंसिल, ठीक है। और सात बटा अट्ठाईस से आपको एक बटा चार मिल गया। तो आपके पास जो तीन चीज़ आई, two upon two a equal to three upon a plus b equal to one upon four. अब आप किसी से भी निकाल लीजिए, आपको नीचे के चारों इक्वेशन ए और बी का रिलेशन पता करना है। तो इसका मतलब आप यहाँ से क्या निकाले, a plus b equal to twelve, कोई दिक्कत, a plus b equal to twelve. और यहाँ से आप निकालेंगे तो ए की वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी, अगर मैं टू अपॉन टू ए को वन बाय फोर के बराबर पुट कर दूँ तो मुझे ए की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, फोर। अगर ए की वैल्यू फोर है तो बी की वैल्यू कितनी होगी, एट, क्योंकि हमने ये निकाला है अभी। देखिए आप, मैंने three upon a plus b और वन अपॉन फोर से मैंने ए प्लस बी का रिलेशन निकाल लिया और टू अपॉन टू ए को वन बाय फोर बराबर करके मैंने ए की वैल्यू निकाल ली। ए की वैल्यू निकलते ही मेरी बी की वैल्यू आ गई, तो इसका मतलब ए इक्वल टू फोर और बी इक्वल टू एट है। तो इसका मतलब तो यही हुआ कि आपका b equal to b equal to two a है, बी मेरा आठ है, टू इंटू फोर भी आपको आठ मिलेगा। इसका मतलब आपका आंसर क्या होगा, b equal to two a. आगे के क्वेश्चन इसी टाइप के हैं, आपको कोइंसिडेंट लाइन और सारी कंडीशन देखनी है, ठीक है। ग्यारहवें क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि अगर आपका कंसिस्टेंट सॉल्यूशन आता है तो आपका ग्राफ कैसा होगा। तो इसमें आपको चार ऑप्शन दिया, उसमें से एक ऑप्शन इसने इंटरसेक्टिंग और कोइंसिडेंट दिया है, तो आपका आंसर इंटरसेक्टिंग और कोइंसिडेंट दोनों होगा, ठीक है, क्योंकि हमें मालूम है कोइंसिडेंट में भी सॉल्यूशन मिलते हैं और इंटरसेक्टिंग में भी सॉल्यूशन मिलते हैं। बारहवें क्वेश्चन पे आइए आप। बारहवां क्वेश्चन बोल रहा है कि x by a plus y by b equal to one का अगर आप ग्राफ बनाएंगे कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ तो एरिया क्या होगा।
बारहवां क्वेश्चन है ये, कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ बनाना है। अगर मुझे मालूम है, मुझे अगर कोऑर्डिनेट एक्सिस पे कोई पॉइंट निकालना है तो उस पर y की वैल्यू ज़ीरो होगी। तो अगर मैं y की वैल्यू इसमें ज़ीरो पुट करूँगा तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, a और ज़ीरो। चाहे तो आप देख लीजिए y की वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे, y बाई बी पूरा ज़ीरो हो जाएगा, a cross मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा a और ज़ीरो। अगर मुझे y की वैल्यू पता करनी है तो x का टर्म y axis पे अगर कोई पॉइंट होगा तो उसका x का टर्म ज़ीरो होगा, x का टर्म ज़ीरो हुआ तो ये क्या हो गया, ज़ीरो और b। अब इन्होंने बोला है, ये आपकी लाइन आ गई, इन्होंने बोला कोऑर्डिनेट एक्सिस से जो ट्रायंगल बन रहा है उसका एरिया क्या होगा, मतलब इसका एरिया क्या होगा। तो हम देख रहे हैं ये डिस्टेंस हो गई बी, ज़ीरो से लेकर बी, और ये डिस्टेंस हो गई ज़ीरो से लेकर ए, तो हमारा आंसर क्या आ गया, हाफ ए बी। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे आइए, आगे एक क्वेश्चन इन्होंने दिया है, क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सोलह में इन्होंने दिया है आपके पास x equal to three, x equal to three, y equal to four और x equal to Y के अगर आप ग्राफ बनाएंगे तो उसका ट्रायंगल का एरिया क्या होगा। तो आप ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश करिए। X equal to three, इसका मतलब वो ग्राफ कुछ ऐसे जाएगा, ये पॉइंट होगा मेरा थ्री और ज़ीरो, और ये लाइन हो गई मेरी x equal to three की, ठीक है। दूसरा दिया है y equal to four, ये रहा मेरा y equal to four, ठीक है, और ये पॉइंट जो है वो पॉइंट मेरा क्या होगा, ज़ीरो और फोर, ठीक है। अगला इन्होंने दिया है x equal to Y, तो मतलब x की वैल्यू ज़ीरो होगी तो y की वैल्यू भी ज़ीरो होगी, x की वैल्यू थ्री होगी, यहाँ पे देख लीजिए आप, इसको मैं ज़ीरो ज़ीरो लगाऊँ, one two three four, one two three, ठीक। तो आपको मालूम है अगर मैं x equal to Y का ग्राफ बनाऊं तो x equal to zero पे x equal to zero, x equal to one पे x equal to one, x equal to two पे x equal to two, x equal to three पे x equal to three और x equal to four पे x equal to four, कुछ ये मेरा निकल के आएगा लाइन किसकी, x equal to Y की, ठीक। अब इन्होंने बोला है कि इन तीनों लाइन से जो ट्रायंगल बन रहा है उसका एरिया मुझे पता करना है। तो अब ध्यान से देखेंगे कि ये तीनों लाइन जहाँ पे कट कर रही हो, देखिए ये वाला जो ट्रायंगल है इसमें ये वाली जो लाइन है, मैं इसको ए नाम दे देता हूँ, इसको बी नाम दे देता हूँ और इसको सी नाम दे देता हूँ। तो आपको जो ए कोऑर्डिनेट मिल रहा है वो x इक्वल टू थ्री और y इक्वल टू फोर वाली लाइन कट करने से मिल रहा है। जो बी कोऑर्डिनेट मिल रहा है वो y इक्वल टू फोर और x equal to y line cut करने से मिल रहा है, और जो सी कोऑर्डिनेट मिल रहा है वो x इक्वल टू थ्री और x इक्वल टू वाई को कट करने पे मिल रहा है। अब आपको ए बी सी के कोऑर्डिनेट पता करने हैं, आप कैसे पता करेंगे? अगर मैं ए की तरफ ध्यान दूं तो ए की एक्स की वैल्यू थ्री है और ये वैल्यू वो है, तो ये हो गया तीन और चार। अगर मैं बी के कोऑर्डिनेट की तरफ ध्यान दूं, बी के कोऑर्डिनेट की तरफ ध्यान दूं तो चार ये और चार ये, ये हो गया चार और चार, दोनों आपके ए का कोऑर्डिनेट आपका आ गया तीन और चार, बी का कोऑर्डिनेट आ गया आपका चार और चार। कैसे? क्योंकि इसकी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चार की है और वर्टिकल डिस्टेंस भी चार की है। और अगर मैं सी कोऑर्डिनेट की बात करूं तो सी कोऑर्डिनेट आपका तीन और तीन है, ठीक है। तो आपका जो डायग्राम बना है उसमें कुछ इस टाइप से आपको चीज़ मिली है, ध्यान से देखिए, तीन और चार, चार और चार, और यहाँ पे आपको तीन और तीन। अब आपको इसका एरिया निकालना है तो आप एरिया कैसे निकालेंगे? देखिए मैं इसको परपेंडिकुलर मान लिया, इसको बेस मान लिया और इसको हाइट मान लिया। तीन तीन से तीन चार में मेरी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस नहीं हो रही, लेकिन मेरी वर्टिकल डिस्टेंस एक यूनिट बढ़ रही है, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई? वन। तीन चार से चार चार में मेरी वर्टिकल डिस्टेंस नहीं बढ़ रही, लेकिन मेरी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस तीन से चार बढ़ रही है, एच की वैल्यू कितनी आ गई? वन। तो half into one into one, आपका आंसर कितना आ गया? वन बाय टू, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन होते हैं। एक क्वेश्चन आप इसी टाइप का और देख लीजिए ताकि आपकी दिक्कत ख़त्म हो जाए। एक आपको दिया है y इक्वल टू एक्स, एक आपको दिया है x इक्वल टू सिक्स और एक आपको दिया है y इक्वल टू जीरो, और इन तीनों की लाइन को कट करने पे जो आपको ट्रायंगल मिल रहा है उसका ग्राफ आपको बनाना है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, y इक्वल टू जीरो का ग्राफ क्या होगा? ये वाली लाइन, ये वाली लाइन हो गई मेरी y इक्वल टू जीरो की। हमें मालूम है y equal to zero, x axis पे कोई भी पॉइंट लेंगे उसमें हमें y इक्वल टू जीरो मिलता है। X इक्वल टू सिक्स का ग्राफ बनाना हो तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ छः और जीरो पॉइंट, और ये रहा मेरा x इक्वल टू सिक्स का ग्राफ, ठीक है।
अब मेरे को मालूम है x equal to Y का बनाना है, तो मुझे मालूम है x equal to zero पे एक्स जी, अगर मैं एक्स जीरो लूँगा तो वाई जीरो मिलेगा, एक्स वन लूँगा तो वाई वन मिलेगा, एक्स टू लूँगा तो वाई टू मिलेगा, तीन लूँगा तीन मिलेगा, चार लूँगा चार मिलेगा, और यहाँ पे एक पॉइंट आएगा जहाँ पे ये छः छः पे काटेगा, मतलब एक्स की वैल्यू भी छः होगी और वाई की वैल्यू भी छः होगी, और आपकी ये लाइन आएगी x equal to Y की। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई। अब आपको इसका एरिया निकालना है। ट्रायंगल आपको पता ही चल गया, ट्रायंगल हमें तीनों लाइन का लेना है, तो तीनों लाइन का अगर आपको लेना हो तो y equal to zero का ये रहा, x equal to six का ये रहा और x equal to Y का ये रहा। ये ट्रायंगल का आपको एरिया निकालना है। ये रही मेरी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, जीरो जीरो से सिक्स जीरो, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितनी हो गई छः, सिक्स जीरो से सिक्स सिक्स, हॉरिजॉन्टल मेरा बराबर है लेकिन वर्टिकल मेरा बढ़ गया छः। तो आपको सिक्स इंटू सिक्स कितना मिला थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स का आधा कितना हो गया अट्ठारह। इसका मतलब आपके इसका आंसर कितना है अट्ठारह। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो बाकी क्वेश्चन आप इसमें देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, हमने सारे क्वेश्चन इसमें डिस्कस कर रखे हैं, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आपको आने चाहिए क्योंकि आपने इतना अगर प्रैक्टिस किया है तो आपको ये सारे क्वेश्चनों की जानकारी अब होनी चाहिए। बाकी इसमें जो कठिन कठिन क्वेश्चन थे वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। एक क्वेश्चन आप अट्ठारहवां देख लीजिए। इन्होंने बोला the sum of the digit of two digit number is nine. अगर मेरे पास नंबर जो है वो एक्स वाई है तो इन्होंने बोला कि उनकी डिजिट का सम नौ है, तो इसका मतलब x plus y equal to nine. उसके बाद इसने बोला अगर हम उस नंबर में सत्ताईस ऐड करते हैं तो नंबर रिवर्स हो जाता है। तो अगर मेरा ओरिजिनल नंबर एक्स वाई है तो ये असल में नंबर क्या है ten x plus y. X मेरी टेंथ डिजिट पे है, टेन एक्स प्लस वाई। इन्होंने बोला जब हम इसमें सत्ताईस ऐड करेंगे तो हमारा नंबर रिवर्स हो जाएगा, मतलब अब नंबर क्या हो जाएगा टेन वाई प्लस एक्स। तो आप देख रहे हैं टेन एक्स माइनस एक्स कितना हो गया nine x, y minus ten y कितना हो गया माइनस नाइन वाई, और ये सत्ताईस आपका इधर आ जाएगा तो माइनस सत्ताईस। ठीक, नौ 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 आपको हर जगह मिल रहा है तो इसका मतलब आपका काम हो सकता है। आपका क्या आ जाएगा x minus y equal to minus three, nine one जा नाइन, नाइन वन जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। मैंने पूरे में नाइन का डिवाइड कर दिया तो x minus y equal to minus three मुझे मिल गया, और एक है मेरे पास x plus y equal to nine. दोनों को आप सॉल्व कर दीजिए, एक्स से एक्स जोड़े तो टू एक्स आ गया और नाइन माइनस थ्री किए तो कितना आ गया सिक्स। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई तीन, एक्स की वैल्यू तीन आ गई अगर तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नौ में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा छः। तो इसका मतलब मेरा ओरिजिनल नंबर कितना था छत्तीस। अब आपको चेक करना हो अब आपको चेक करना हो कि मेरा ओरिजिनल नंबर छत्तीस था, तो इन्होंने बोला कि छत्तीस में सत्ताईस जोड़ने पे हमारा नंबर रिवर्स हो जाता है, सात छः तेरह, तीन दो पाँच एक छः। देखिए सिक्स थर्टी सिक्स जो है वो सिक्सटी थ्री में बदल गया, इसका मतलब आपका आंसर सही है। ठीक है, कोई दिक्कत। अगला ये बोल रहा है उन्नीसवां क्वेश्चन, इसमें बोल रहा है कि आपको x minus y equal to two और x plus y equal to four दे रखा है, और आपको बोला है कि x equal to ए और y equal to be इसके सॉल्यूशन है, तो a और b की वैल्यू क्या होगी। तो इसका मतलब आपको a और b निकालना है, मतलब x और y की वैल्यू निकालनी है। Two x equal to six, तो x की वैल्यू कितनी हो गई, थ्री। यहाँ पे थ्री रखेंगे, टू माइनस थ्री कितना हुआ, माइनस वन, इसका मतलब y की वैल्यू कितनी हो गई, वन। तीन और एक आपका आंसर आ गया जो यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो आपको दिया है वो दिया है three x minus y plus eight equal to zero और six x minus k y plus sixteen equal to zero, और आपसे पूछ रहा है कि अगर इसकी लाइन, इन दोनों ग्राफ की लाइन को इंसिडेंट होती है तो के की क्या वैल्यू होगी। को इंसिडेंट कब होता है, जब मैनी सॉल्यूशन हो। तो इसका मतलब three by six equal to minus one upon minus k equal to eight by sixteen कितना हो गया, वन बाय टू। माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो के की वैल्यू कितनी आ गई, टू। कोई दिक्कत आपको? कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है ये एग्जाम्पल एट। देखिए आप इसको ज़रा, इसमें लिखा हुआ है determine the value of A and B for which linear equation has infinite solution. आपको इस इक्वेशन के अगर इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो ए और बी की वैल्यू निकालनी है। अब आप मुझे इसमें देख के बता सकते हैं कि पहले तो मुझे ये बताइए आप कि ए वन की, बी वन की और सी वन की क्या वैल्यू होगी। अगर मैं पहले वाले इक्वेशन की बात करूं <clears throat> तो आप देख रहे हैं टू बी प्लस वन आपको राइट साइड में दिया हुआ है, तो आपको जाहिर सी बात है सबसे पहले two x minus a minus four y minus bracket में two b plus one equal to zero लाना होगा, जो इसकी जनरल फॉर्म होती है। हमने यही पीछे पढ़ते हुए आ रहे हैं कि इक्वल टू जीरो और a x plus b y plus c one आपका होना चाहिए, जिसमें एक्स का एक कोएफिशिएंट हो, एक वाई का कोएफिशिएंट हो और एक कांस्टेंट हो। तो आप देखेंगे ए वन की वैल्यू आपको टू मिलेगी, बी वन की वैल्यू आपको माइनस ए माइनस फोर मिलेगी। देखिए पूरा ये वाला टर्म आपका वाई होगा, और सी वन की वैल्यू आपको कितनी मिलेगी, माइनस ब्रैकेट में टू बी प्लस वन। ठीक है, यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई तो आपको ए वन बी वन और सी वन की वैल्यू मिल गई। इसी तरीके से आप अगर दूसरे की तरफ ध्यान देंगे, इस वाले की तरफ, तो इसमें आपको ए टू की वैल्यू फोर मिलेगी, बी टू की वैल्यू आपको माइनस ए माइनस वन मिलेगी और सी टू की वैल्यू आपको फाइव बी माइनस वन पूरा अगर लेफ्ट साइड में आएगा तो माइनस ब्रैकेट में फाइव बी माइनस वन मिलेगी। तो आपको A one A two, A one B one C one, A two B two C two मिल गया। अब आपको ये पता होना चाहिए कि मेरी इनफाइनाइट सॉल्यूशन की कंडीशन क्या है। तो आपको मालूम है इनफाइनाइट सॉल्यूशन की कंडीशन क्या होती है, A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, यही होती है हमारी कंडीशन। अब मैं अगर इसमें रखना चाहूँ तो आप देख रहे हैं A one by A two हो गया आपका two by four, B one by B two में आपका माइनस ए माइनस फोर और माइनस ए माइनस वन है तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, आपको मिल जाएगा A minus four upon A minus one. और C one by C two अगर आप निकालेंगे तो minus two B plus one जो लेफ्ट साइड में गया था उसमें भी माइनस लगी थी और जो minus five B minus one गया था उसमें भी माइनस लगी थी, तो दोनों माइनस आपके कट जाएंगे और आपका केवल निकल के क्या आएगा, two B plus one upon five B minus one. ठीक है, यहाँ तक आप अगर पहुँच गए तो आपको दिख रहा है कि अगर मुझे ए और बी की वैल्यू निकालनी होगी तो मैं एक बार टू बाय फोर को A by four upon A minus one के साथ सॉल्व करूँगा और एक बार अगर मुझे बी की वैल्यू निकालनी होगी तो मैं टू बाय फोर को two B plus one upon five B minus one के साथ करूँगा। देखिए यही ये इस क्वेश्चन में किया होगा। सबसे पहले इन्होंने बताया कि A one X plus B one Y equal to C one, ये इस तरीके से फॉर्म ले रहे हैं, लेकिन मैंने आपको बताया है कि हमें हमेशा फॉर्म जो लेनी है वो A one X plus B one Y plus C one equal to zero लेना है। तो ये जो सी वन है वो आपका लेफ्ट साइड में चले जाएगा, लेकिन दोनों ही सी वन हमें राइट साइड में दिए गए थे तो लेफ्ट साइड में आने के कारण दोनों में माइनस लगेगी तो वो माइनस कट जाती है, इसीलिए आपका जो आंसर आता है वो सेम आता है। तब भी, भी मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप सी वन की वैल्यू लेफ्ट साइड में ले जाने के बाद लें। उसके बाद आप देख रहे हैं कि यहाँ पे इन्होंने A one by A two, B one by B two और C one by C two लिखा, टू बाई फोर को वन बाई टू में चेंज कर दिया। अब देखिए एक दोनों इस इक्वल से ये वाली वैल्यू निकल गई और एक वन बाई टू को इसके साथ ले लिया। अगर कोई तीन चीज़ आपस में इक्वल है तो इसका मतलब x इक्वल टू वाई भी है, y इक्वल टू जेड भी है और x इक्वल टू जेड भी है। तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को लूँगा तो क्या मेरा आंसर ए और बी का निकल पाएगा? नहीं निकल पाएगा, क्योंकि आपके पास एक ही इक्वेशन बनेगी। तो मैंने वन बाई टू का इस्तेमाल करके पहले ए की वैल्यू निकाल ली और फिर वन बाई टू का इस्तेमाल करके बी की वैल्यू निकाल ली। यही इस क्वेश्चन में बताया गया है। आंसर आपके सामने है, आप ये चीज़ देख सकते हैं। ठीक है, आगे आइए।
आगे ये बोल रहा है एम और एन की क्या वैल्यू होगी कि आपको इनफाइनाइट सॉल्यूशन मिले। अब देखिए सारी चीज़ें आपको लेफ्ट साइड में दे रखी हैं, तो आपको देखते ही पता चल जाएगा कि ये टू एम माइनस वन आपका ए वन हो गया, प्लस थ्री आपका बी वन हो गया और माइनस फाइव आपका सी वन हो गया, थ्री आपका ए टू हो गया, एन माइनस वन आपका बी टू हो गया और माइनस टू आपका सी टू हो गया। इसके बाद बस आपको क्या करना है, A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two लगा देना है। और यही देखिए इन्होंने यहाँ पे किया है। A one by A two आपको two m minus one upon three मिल गया, B one by B two आपको three upon n minus one मिल गया और C one by C two आपको minus five upon minus two मिल गया। तीनों चीज़ आपस में इक्वल। मुझे मालूम है कि एक बार मैं थ्री अपॉन, एक बार मैं three upon n minus one equal to five by two, minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, एन की वैल्यू निकाल लूँगा। कैसे, five n minus five equal to six, तो five n equal to eleven, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, ग्यारह बटा पाँच। ठीक है, और एक बार जब मुझे एम की वैल्यू निकालनी होगी तब मैं लूँगा two m minus one upon three equal to five by two, जो मुझे यहाँ पे दिया हुआ है। इसी चीज़ का इस्तेमाल करके मैंने निकाला। आपको एम की वैल्यू निकालनी होगी तो उसको फाइव बाई टू के साथ इक्वेट कर दीजिए और एन की वैल्यू निकालनी होगी तो उसको फाइव बाई टू के साथ इक्वेट कर दीजिए। मेन चीज़ है आपको कंडीशन पता होनी चाहिए। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन ये दे रहा है कि के की ऐसी क्या वैल्यू होगी कि आपको कोई सॉल्यूशन ना मिले। तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि कोई सॉल्यूशन नहीं मिलने का क्या कंडीशन है। तो आपको पता है A one by A two equal to B one by B two is not equal to C one by C two. तो वो आपसे पूछ रहा है कि के की ऐसी क्या वैल्यू होगी जिसके लिए नो सॉल्यूशन हो। तो सबसे पहले तो आप इसमें से A one B one C one A two B two C two पता कर लीजिए। तो आप अगर पहली वाली क्वेश्चन को देखेंगे तो ए वन की वैल्यू आपको थ्री के प्लस वन मिलेगी, बी वन की वैल्यू आपको थ्री मिलेगी और सी वन की वैल्यू माइनस टू मिलेगी। जब दूसरी क्वेश्चन को आप देखेंगे तो उसमें ए टू की वैल्यू आपको के स्क्वायर प्लस वन मिलेगी, बी टू की वैल्यू आपको के माइनस टू मिलेगी और सी टू की वैल्यू आपको माइनस फाइव मिलेगी। उसके बाद मैंने वही कंडीशन जो मैं आपको बताया उसमें मैंने वो चीज़ पुट कर दी। कोई दिक्कत आपको? तो आप देख रहे हैं एक तो आपको मिला three upon k minus two is not equal to two by five. कोई दिक्कत आपको यहाँ तक?
ठीक है, और एक आपको मिला three k plus one upon k square minus one is not equal to two by five, क्योंकि ये दोनों जो इक्वल हैं वो टू बाय फाइव के बराबर नहीं है, तो इसका मतलब three by k minus two भी टू बाय फाइव के बराबर नहीं है और three k plus one upon k square minus one भी टू के प्लस वन के बराबर नहीं है। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? और तीसरी कंडीशन आपको ये भी पता है कि थ्री के प्लस वन जो है वो आपका three upon k minus two के भी बराबर है। तो देखिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक इक्वल टू वाला केस यहाँ पे लिया और एक नॉट इक्वल टू वाला केस यहाँ पे लिया। तो जब three k plus one upon k square plus one और three upon k minus two को आप सॉल्व करेंगे तो थ्री का इंटू आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में चले जाएगा और थ्री के प्लस वन का इंटू किसमें हो जाएगा, के माइनस टू में। अब मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि थ्री के प्लस वन को के माइनस टू में कैसे इंटू करते हैं। आपको मालूम है थ्री के का इंटू दोनों में होगा तो three k square minus six k हो गया और प्लस वन का इंटू दोनों में होगा तो के माइनस टू हो गया और माइनस सिक्स के प्लस के कितना हो गया, माइनस फाइव के। तो देखिए आपको three k square minus five k minus two मिल गया और इस थ्री का into k square plus one में हुआ तो three k square plus three मिल गया। यहाँ से आपको के की कितनी वैल्यू मिल गई, माइनस वन। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? के की वैल्यू कितनी मिल गई, माइनस वन। ठीक है, और जो दूसरी कंडीशन आपको दे रखी है, जो दूसरी कंडीशन दे रखी है, देखिए आपको के की वैल्यू माइनस वन मिली किससे, जब आपने इनको सॉल्व किया। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि three upon three upon k minus two is not equal to two by five दिया है, तो फाइव थ्री या fifteen not equal to two k minus four होगा। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए चार इधर गया, उन्नीस is not equal to two k. ठीक है, और हम देख रहे हैं कि अगर हम के की वैल्यू रखें, के की वैल्यू रखें तो हमें क्या मिलेगा, k is not equal to nineteen by two. यहाँ तक आपको समझ में आया? और के किसके बराबर है तो आपको पता चल गया माइनस वन के। तो उसने आपसे पूछा है कि के की क्या वैल्यू होगी, तो के की वैल्यू आपको मिल गई क्या, माइनस वन। दूसरी चीज़ आप ध्यान दीजिए, three upon k minus two is not equal to two by five दिया है और हमने अभी ऊपर वाली वैल्यू से निकाला के की वैल्यू माइनस वन होनी चाहिए। अब देखिए three upon minus one minus two कितना हो गया, माइनस वन। और देखिए माइनस वन क्या आपका टू बाय फाइव के बराबर है, नहीं है, तो इसका मतलब के की वैल्यू माइनस वन हमारी बिल्कुल सही है। ठीक है, क्वेश्चन में A one B one C one आपको निकालने आना चाहिए। इनका बताने का मतलब ये है, जैसे मैं आपको दे दूँ टू प्लस ए का two plus A x minus two y plus three plus a equal to zero. तो इसमें आपसे अगर A one B one C one की वैल्यू पूछी जाए तो आपको इनको मैच कराना होता है बस। एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ पे क्या है, टू प्लस ए, तो इसका मतलब ए की वैल्यू क्या हो गई, टू प्लस ए। वाई का कोएफिशिएंट यहाँ पे क्या है, माइनस टू, यहाँ पे बी, तो बी की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस टू। सी की वैल्यू आपका मालूम है कि वाई और एक्स के कोएफिशिएंट को छोड़कर बाकी सारी टर्म कांस्टेंट होती है, तो थ्री प्लस ए मेरा क्या हो गया, सी। ठीक है, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको हमेशा अपने दिमाग में रखनी है और इन्हीं चीज़ों से आपकी चीज़ें बनती हैं। आगे आइए क्वेश्चन पे। तो यहाँ तक तो हमने देखा, सारी चीज़ों को समझा और किस तरीके से आंसर निकलता है उसके बारे में हमने जानकारी ली। अब आइए आप कुछ word प्रॉब्लम पे और उन्हें हम समझने की कोशिश करते हैं इसी LINEAR EQUATION के माध्यम से। तो इन्होंने बोला है दो टेबल और तीन चेयर, टेबल और चेयर अलग-अलग है तो मैं टेबल को एक्स मान लेता हूँ और चेयर को वाई मान लेता हूँ। ठीक है, इन्होंने बोला दो टेबल और तीन चेयर का कॉस्ट आपका दो हज़ार रुपया है। मान लीजिए एक टेबल का कॉस्ट एक्स रुपया है और एक चेयर का कॉस्ट वाई रुपया है, तो दो टेबल का कॉस्ट कितना हुआ, टू एक्स, तीन चेयर का कॉस्ट कितना हुआ, थ्री वाई, और दोनों मिला के कितना रुपया है, दो हज़ार। ठीक, दूसरा इसने बोला तीन टेबल और दो चेयर, तो तीन टेबल कितना हो गया, थ्री एक्स, दो चेयर कितना हो गया, टू वाई। ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, पच्चीस सौ। अब आपसे ये पूछ रहा है एक टेबल और पांच चेयर का दाम कितना होगा टोटल। तो एक टेबल का दाम हो गया एक्स और पांच चेयर का दाम हो गया फाइव वाई, तो आपको एक्स प्लस फाइव वाई की वैल्यू निकालनी है, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपको मेरे ख्याल से अब ये दो इक्वेशन हैं, LINEAR EQUATION हम पढ़ते हुए आ रहे हैं, आप इसमें से आराम से एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। कोई दिक्कत आपको नहीं समझ में आ रहा इसको कैसे सॉल्व करें, तो आप पहले में दो का इंटू कर दीजिए और दूसरे में तीन का इंटू कर दीजिए। तो ये क्या हो जाएगा, four x plus six y equal to चार हज़ार, और ये हो जाएगा nine x plus six y equal to twenty five three जा सेवेंटी फाइव हंड्रेड। ठीक है, आप देख रहे हैं छः वाई छः वाई आपको बराबर मिल गया, आपने घटा दिया, nine x minus four x हो गया माइनस फाइव एक्स, और पचहत्तर सौ में से चार हज़ार गया तो डबल जीरो, पाँच और तीन, पैंतीस सौ, माइनस पैंतीस सौ, तो x की वैल्यू कितनी आ गई? सात सौ। X की वैल्यू कितनी आ गई? सात सौ। <clears throat> अब आपको x की वैल्यू मिल गई, मतलब यहाँ पे x की वैल्यू आप रख दीजिए क्योंकि आपको एक चेयर का ही दाम लेना है। और फाइव वाई, हमें मालूम है x की वैल्यू सात आई है और हमारे पास two x plus three y equal to दो हज़ार एक इक्वेशन दी हुई है। तो x की वैल्यू अगर सात सौ आई है, x की वैल्यू अगर सात सौ आई है तो हम टू इंटू सात सौ करेंगे तो कितना मिल जाएगा हमें? चौदह सौ। चौदह सौ को दो हज़ार में से घटाएंगे तो कितना मिल जाएगा? छः सौ। और छः सौ को जब आप तीन से डिवाइड करेंगे तो आपको y की वैल्यू मिल जाएगी दो सौ। ठीक है, तो आपने देखा कि आपको इक्वेशन बनाने आनी चाहिए और यही दोनों इक्वेशन कैसे बनी है ये आप समझिए। दूसरा लास्ट में इन्होंने कहा है एक टेबल और पांच चेयर, तो हमने एक टेबल को x माना था और पांच टेबल को फाइव वाई, तो आपको x प्लस फाइव वाई की वैल्यू निकालनी है अगर आपको ये दो इक्वेशन पता है, और इन दोनों इक्वेशन से आप x और y की वैल्यू निकाल देंगे और इसमें पुट कर देंगे। मान लीजिए आपसे क्वेश्चन में पूछता कि दो टेबल और दो चेयर का दाम कितना होगा, तो आप बोलते हैं कि सर अब मुझे two x plus two y निकालना होगा क्योंकि एक चेयर का दाम x है तो दो चेयर का दाम कितना होगा? टू एक्स। एक चेयर का दाम y है तो दो चेयर का दाम कितना होगा? टू वाई। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन दिएगा और x और y का मतलब ही है कि आपके पास क्वेश्चन में दो वेरिएबल आ रहे हैं या दो अननोन आ रहे हैं। तो यहाँ पे दो अननोन कौन है? टेबल और चेयर। तो पहले क्वेश्चन, पहले इन्होंने बोला कि दो टेबल और तीन चेयर का दाम दो हज़ार है, फिर बोला तीन टेबल और दो चेयर का दाम पच्चीस सौ है, तो एक टेबल और पांच चेयर का दाम कितना होगा? आप आराम से ये चीज़ निकाल लेंगे। अगले क्वेश्चन पे आइए। आपको बोलता है टू डिजिट नंबर, तो पहले तो आप ध्यान दीजिए ये टू डिजिट नंबर है क्या। मैंने एक टू डिजिट नंबर लिया ट्वेंटी फाइव और इसको मैंने एक्स वाई लिख दिया। तो ट्वेंटी फाइव असल में है क्या? ट्वेंटी प्लस फाइव, इसका मतलब टू मेरी टेंस डिजिट पे है तो वो ट्वेंटी हो गया और ये मेरा फाइव हो गया। तो इसका मतलब अगर मेरे पास कोई एक्स वाई नंबर दिया है तो वो असल में होता क्या है? टेन एक्स प्लस वाई। ठीक है, कोई भी टू डिजिट नंबर आपको बोला जाए तो वो हम क्या लेते हैं? टेन एक्स प्लस वाई, जिसमें वाई हमारी यूनिट डिजिट होती है और एक्स हमारी टेंस डिजिट होती है। थर्टी फाइव अगर मैं बोलूँ तो मैं बोलूँगा y की वैल्यू मेरी पाँच है और टेंस डिजिट की वैल्यू मेरी तीन है, तो आप इसे क्या लिखते हैं? थर्टी प्लस फाइव। ठीक है, तो कभी भी आपको टू डिजिट नंबर कहा जाए, जैसे मैंने टू डिजिट नंबर कहा तो मैं बोलूँगा कि let the two digit number be ten x plus y, where y is unit digit and x is tens digit. ठीक है, तो अगर मैं बोलूँ कि थर्टी फाइव को अगर मैं रिवर्स कर दूँ तो ये क्या हो जाएगा, फिफ्टी थ्री। अब क्या हो गया आपका फिफ्टी प्लस थ्री। तो इसका मतलब अगर आपके पास कोई नंबर दिया हुआ है टेन एक्स प्लस वाई और आप इसकी डिजिट रिवर्स कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, टेन वाई प्लस एक्स। आपको मेरी बात समझ में आई? ये ओरिजिनल नंबर है, ये बाय रिवर्सिंग है। तो आपको ओरिजिनल नंबर को रिवर्स करने पे बस एक्स और वाई की वैल्यू चेंज हो जाती है। ठीक है, आइए क्वेश्चन की तरफ आप समझेंगे इसी से। इन्होंने लिखा है the sum of two digit number, the sum of two digit number, ठीक है, the sum of two digit number and the number form by interchanging its digit, ठीक है, इज वन हंड्रेड टेन, ठीक है, the sum of two digit number and the number obtained by interchanging the digit is one hundred ten is subtracted from the first number, then the new number is four more than, ठीक है, then the new number is four more than the five times the sum of the first number. ठीक है, ध्यान से समझिएगा इसको। सबसे पहले तो इन्होंने कहा कि दो डिजिट नंबर और नंबर को इंटरचेंज करने के बाद उन दोनों का सम जो है वो एक सौ दस आता है। तो मैं आपको एक चीज़ बताया हूँ कि अगर हमारा original number ten x plus y है, जिसमें वाई मेरी यूनिट डिजिट है, एक्स मेरी, एक्स मेरी क्या है, टेंस डिजिट, तो ये तो हो गया मेरा ओरिजिनल नंबर। और दूसरा नंबर मेरा इसको रिवर्स करने के बाद क्या आएगा, टेन वाई प्लस एक्स। ठीक है, तो बोला कि इन दोनों का सम मिलाकर कितना आ रहा है, एक सौ दस। तो आप देख रहे हैं दोनों चीज़ हो जाएगी आपकी eleven x plus y equal to एक सौ दस जोड़ने पे, और आपको एक्स प्लस वाई की वैल्यू मिल, कितनी मिल जाएगी, दस। ठीक है, एक इक्वेशन मिल गई आपको, कोई दिक्कत? ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो आपको समझ में आना चाहिए कि रिवर्सिंग सी डिजिट का मतलब यही हुआ कि थर्टी फाइव को आपने फिफ्टी थ्री लिख दिया, तो इसका मतलब जो चीज़ पहले टेन एक्स प्लस वाई थी वो अब क्या हो गई, टेन वाई प्लस एक्स। तो इन्होंने बोला कि आपके पास अगर कोई नंबर है और उस नंबर को इंटरचेंज करके जो नंबर आता है, अगर उन दोनों का हम सम करेंगे तो हमें एक सौ दस मिलेगा। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। दूसरा ये बोल रहा है the new number, the new number, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, The sum of two number of 110 is subtracted from the first number, then the new number is 4 more than, ध्यान से समझिएगा, पहले इसको समझिए ये क्या कह रहा है। Four more than, four more than 5 times the sum of the number. Four more than, four more than मतलब चार ज़्यादा, 5 टाइम्स मतलब 5 इंटू और sum of the first number, ठीक है, sum of the digits of the first number. यहाँ पे समझिएगा, जो ये को बोल रहा है सम ऑफ द डिजिट्स, तो इसका मतलब जो आपका नंबर है उसके अंदर जो डिजिट है उसका सम। 35 में सम ऑफ द डिजिट क्या होगा, तो आप बोलेंगे 5 प्लस 3 इक्वल टू 8, क्योंकि डिजिट इसमें 5 और 3 है, ठीक है। और अगर मैं बोलूँगा नंबर क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर नंबर तो मेरा 35 है जो टेन एक्स प्लस वाई के बराबर है, जिसमें एक्स की वैल्यू 3 है और वाई की वैल्यू 5। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बोला गया है ये बोला है, ध्यान से समझिएगा, ये बोला if the sum of the two digit number and the number form by interchanging the digit is 110, ठीक है, इज 110। और दूसरा इन्होंने बोला if 10 is subtracted, 10 is subtracted from the first number then the new number is 4 more than the 5 times of the second number. अब देखिए इन्होंने बोला कि अगर पहले नंबर में से हम 10 घटा दें, तो पहला नंबर हमने क्या माना था, टेन एक्स प्लस वाई, तो पहले नंबर में से अगर हम 10 घटा दें तो इसका मतलब टेन एक्स प्लस वाई में से आपने 10 घटा दिया। तो पहले नंबर में से जब आप 10 घटाएंगे तो जो आपको नया नंबर मिलेगा वो 4 ज़्यादा होगा 5 times of sum of the digit of the first number. तो फर्स्ट नंबर की सम ऑफ द डिजिट क्या है, x plus y. Sum of the digit मतलब डिजिट का सम, ठीक है। तो आपके पास दो इक्वेशन आ गई और दो नंबर हैं, देख लीजिए एक बार फिर से समझ लीजिए। जब भी, भी आपको टू डिजिट नंबर लिया जाए तो उसको ओरिजिनल, उसका ओरिजिनल नंबर आप लेंगे टेन एक्स प्लस वाई और उसको इंटरचेंज करके जो नंबर आएगा या इंटरचेंजिंग द डिजिट करके जो नंबर आएगा वो आएगा आपका टेन वाई प्लस एक्स, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि टू डिजिट नंबर का और नंबर को इंटरचेंज करने के बाद जो आंसर आया है उनका सम मिला के कितना है, 110। तो इसका मतलब ओरिजिनल और इंटरचेंज करने पे जो सम आएगा वो 110 आएगा। अब टेन एक्स प्लस एक्स कितना हो गया, इलेवन एक्स, और टेन वाई प्लस वाई कितना हो गया, इलेवन वाई, और इनका सम कितना दिया है, 110। तो आप देख रहे हैं एक्स प्लस वाई से इलेवन कॉमन निकल जाएगा, जो यहाँ पे जाके डिवाइड होगा तो x plus y equal to ten मिल जाएगा। ये मिल गई आपको पहली इक्वेशन, ठीक है। अब मालूम है इसमें मुझे दो अननोन दिए हुए हैं तो इस इक्वेशन से तो मेरा आंसर निकलेगा नहीं, ठीक है। तो मुझे एक इक्वेशन और चाहिए, तो मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा और पढ़ा और मुझे पता चला कि ये बोल रहा है if ten is subtracted from the first number, अगर फर्स्ट नंबर में से हम दस सब्ट्रैक्ट कर दें तो फर्स्ट नंबर हमारा क्या था, ओरिजिनल नंबर था टेन एक्स प्लस वाई। इसमें से अगर हम दस सब्ट्रैक्ट कर दें तो जो हमें नया नंबर मिलेगा, the new number is four more than, four more than मतलब फोर ज़्यादा, फाइव टाइम्स मतलब फाइव इंटू, और फाइव टाइम्स किसका, sum of the first number. First number मेरा टेन एक्स प्लस वाई था और sum of the first number या sum of the digits of the first number बोला है, तो इसका मतलब डिजिट्स का सम कितना हुआ, एक्स प्लस वाई। डिजिट मैंने आपको बता दिया, नंबर के अंदर जितने भी डिजिट होंगे उन्हीं को हम लोग डिजिट कहते हैं। जैसे दो सौ तिरपन दिया है और आपसे बोले सम ऑफ द डिजिट क्या होगा, तो आप बोलेंगे पाँच दो सात, सात तीन दस, सम ऑफ द डिजिट्स। ठीक है, तो ये चीज़ आपको समझनी है। हमारे पास जो इक्वेशन आई वो आई ten x plus y minus ten equal to four plus five x plus y. X plus y क्यों? क्योंकि five times of the sum of the digit दिया हुआ है। अब देखिए आपको टेन एक्स मिल रहा है, यहाँ पे फाइव एक्स मिल रहा है, कट गया तो यहाँ पे आ गया फाइव एक्स। यहाँ पे टेन वाई मिल रहा है, यहाँ पे फाइव वाई मिल रहा है, तो टेन वाई में से फाइव वाई गया तो कितना मिल गया, प्लस फाइव वाई। ये माइनस टेन इस तरफ जाएगा तो प्लस टेन हो जाएगा, इस चार के साथ जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, चौदह। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? एक बार फिर से देखिए, ten x minus five x किए फाइव एक्स हो गया, वाई यहाँ पे केवल वाई है, टेन वाई नहीं है, तो वाई में से अगर आप फाइव माइनस फाइव वाई घटाएंगे तो आपको माइनस फोर वाई मिलेगा। इसका मतलब ये आंसर गलत है, आपका ये होगा minus four five x minus four y equal to fourteen. ठीक है, और दूसरी इक्वेशन हमें क्या मिली थी, x plus y equal to ten. अब मेरे ख्याल से इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने आपको आना चाहिए। इन दोनों इक्वेशन से जो आंसर निकलेगा वो एक्स और वाई निकलेगा। ठीक है, मान लीजिए आपका x इक्वल टू फोर और y इक्वल टू सिक्स निकला और आपसे पूछे कि ओरिजिनल नंबर क्या था, तो ओरिजिनल नंबर हमें मालूम है क्या लिए थे हम लोग, टेन एक्स प्लस वाई, तो टेन फोर जा forty plus six equal to forty six. समझ गए? जो इसके अंदर सॉल्यूशन किया है उस सॉल्यूशन में मैं आपको बता दूं कि जो मैंने आपको बताया उसमें मैंने ओरिजिनल नंबर को टेन एक्स प्लस वाई लिया है। इसका मतलब मैंने टेंस डिजिट को एक्स लिया है और यूनिट यूनिट डिजिट को वाई। लेकिन जो इन्होंने सॉल्व किया है इसमें इन्होंने ओरिजिनल नंबर को टेन वाई प्लस एक्स लिया है। इसका मतलब इन्होंने जो नंबर लिया है वो लिया है वाई एक्स और मैंने जो नंबर लिया है एक्स वाई। तो क्वेश्चन को आप देखेंगे आप समझ जाएंगे कि आंसर वही आएगा, लेकिन हमारी एक्स और वाई की वैल्यू चेंज हो जाएगी क्योंकि हमने यहाँ पे यूनिट डिजिट को वाई माना है और जो यहाँ पे आंसर लिखा है उसमें इन्होंने यूनिट डिजिट को एक्स माना है।
तो आपको रिवर्सिंग द डिजिट का मतलब समझ में आ गया होगा और आप ये आंसर अब निकाल लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आप, इस क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत? मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, ठीक है। आपको कोई बोले, ध्यान से समझिएगा, the sum of the digits, sum of the digits of original number is six, sum of the digits of original number is six and number obtained, number obtained from, number obtained from subtracting six from the original number gives the number by interchanging the digits. ठीक है, इन्होंने बोला कि आपके जो ओरिजिनल नंबर है उसके सम ऑफ द डिजिट्स छः हैं। तो सम ऑफ द डिजिट्स छः होना मतलब ये हुआ कि आप अगर ओरिजिनल नंबर को टेन एक्स प्लस वाई मानते हैं तो आपकी इसकी डिजिट क्या है, एक्स और वाई, तो इसका मतलब एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी दे दी, छः। दूसरा इसने बोला कि अगर आप ओरिजिनल नंबर में से छः सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो आपको जो नंबर मिलेगा उसकी डिजिट जो है इंटरचेंज हो जाएगी। तो इसका मतलब अगर मैं ten x plus y original जो मेरा नंबर है उसमें से मैं छः सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो जो नंबर मुझे मिलेगा उसमें डिजिट इंटरचेंज हो जाएगी, तो इसका मतलब टेन वाई प्लस एक्स हो जाएगी। समझ गए? यहाँ तक मेरी बात समझ में आई? क्वेश्चन आपको बोला गया था कि आपके the sum of the digits of the original number is six, तो इसका मतलब डिजिट मैंने आपको बता दिया एक्स और वाई है, उनका सम छः है। दूसरा इसने बोला यदि हम ओरिजिनल नंबर में से छः घटाते हैं तो हमारी डिजिट्स इंटरचेंज हो जाती है। तो टेन एक्स प्लस वाई हमारा ओरिजिनल नंबर था, उसमें से मैंने छः घटाया तो मेरी डिजिट इंटरचेंज हो गई। अब हम इसको सॉल्व करना चाहें तो टेन एक्स माइनस एक्स कितना हो गया, nine x, ten x minus x कितना हो गया, नाइन एक्स, और वाई माइनस टेन वाई कितना हो गया, माइनस नाइन वाई, और ये माइनस छः इधर चले जाएगा तो छः हो जाएगा। आपके पास दो इक्वेशन आ गई, x plus y equal to six और nine x minus nine y equal to six. इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आप एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लीजिए और इसमें पुट कर दीजिए, आपको ओरिजिनल नंबर पता चल जाएगा। मेरे ख्याल से अब आपको ये टू डिजिट नंबर वाले में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे देखिए, आगे इन्होंने बोला कि एक बंदे के पास बीस पैसे और पच्चीस पैसे के कॉइन हैं, ठीक है। तो मैंने अपने मन से ले लिया कि बीस पैसे के कॉइन मेरे पास एक्स हैं और पचास पैसे के कॉइन मेरे पास वाई हैं, ठीक है। अब इन्होंने बोला कि बीस पैसे और पच्चीस पैसे के कॉइन हैं, पच्चीस पैसा है ये, ठीक है। आगे इन्होंने बोला है कि टोटल कॉइन आपके पास पचास हैं, तो इसका मतलब पच्चीस पैसे के कॉइन अगर मेरे पास एक्स हैं और पच्चीस पैसे, बीस पैसे के कॉइन मेरे पास एक्स हैं, पच्चीस पैसे के कॉइन मेरे पास वाई हैं और दोनों कॉइन मिला के पचास हैं, तो इसका मतलब एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी है, पचास। अगला इन्होंने बोला कि उनका जो सम है, या अगर हम ये जो हमारे पास जो पचास कॉइन है इनको अगर हम जोड़ें, मतलब इसमें जितने बीस पैसे हैं और पच्चीस पैसे हैं इनका अगर हम मान निकालें तो मान हमारे पास कितना निकलेगा, eleven point two five rupees. ध्यान से समझिएगा इसको, इन्होंने बोला eleven point two five rupees, ठीक है, eleven point two five rupees. अब आप मुझे बताइए, अगर आपके पास एक्स नंबर के बीस पैसे के कॉइन हैं, बीस पैसे के कॉइन आपके पास एक्स हैं, तो आपकी टोटल वैल्यू कितनी होगी? तो आप बोलेंगे सर बीस पैसा जो है असल में एक बटा पाँच रुपये के बराबर होता है। कैसे? हम बीस बटा सौ करेंगे तो एक बटा पाँच रुपये आ जाएगा। इसका मतलब अगर हमारे पास एक बीस पैसा होगा तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, वन बाय फाइव रुपीज़। तो अगर हमारे पास एक्स, एक्स ट्वेंटी पैसे हैं तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स बाय फाइव। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं। दूसरा देखिए, प्लस अगर मेरे पास पच्चीस पैसे के कॉइन, पच्चीस पैसे के कॉइन मेरे पास वाई हैं, तो एक पच्चीस पैसे का दाम कितना होता है, पच्चीस बटा सौ मतलब एक बटा चार रुपया। तो अगर एक पच्चीस पैसे का दाम एक बटा चार रुपया होता है तो वाई पच्चीस पैसे के दाम कितने होंगे, वाई बटा चार। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई? तो आपको x by five plus y by four equal to eleven point two five मिला, <clears throat> ठीक है, इलेवन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। अब देखिए, आपको मालूम है कि ये मुझे दिक्कत करेगा क्योंकि ये जनरल फॉर्म में नहीं है, तो मैंने क्या किया, four x plus five y, मैंने एलसीएम ले लिया दोनों का twenty equal to eleven point two five.
यहाँ तक कोई दिक्कत? अब मैं बीस का गुणा कर देता हूँ तो मुझे मिल जाएगा four x plus five y equal to, अगर आप गुणा करेंगे तो जीरो पहले लगा दीजिए, ट्वेंटी फाइव टू जब फिफ्टी और टू इलेवन जब ट्वेंटी टू, और दो के बाद आपको पॉइंट लगाना है तो दो सौ पच्चीस आ जाएगा। इसका मतलब एक इक्वेशन आपको मिल गई four x plus five y equal to two hundred twenty five, और एक इक्वेशन हमने पहले ही निकाल ली थी x plus y equal to fifty. आप इससे एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेंगे, आपको पता चल जाएगा बीस पैसे के कॉइन मेरे पास कितने हैं और एक्स पैसे के कॉइन मेरे पास कितने हैं। मेरी बात आपको समझ में आई? मान लीजिए आपको दिया हुआ है आपके पास बीस पैसे, पचास पैसे और पच्चीस पैसे, तीन कॉइन आपकी झोली में मौजूद हैं और इन तीनों का सम मिलाकर आपके पास, इन तीनों का सम मिलाकर आपके पास सौ, मतलब ये तीनों कॉइन मिला के आपके पास सौ हैं। तो मैं बोल देता हूँ कि ये तीन कॉइन मेरे पास मान लीजिए एक्स वाई जेड है, तो इनका तीनों कॉइन मिला के कितने हैं, सौ। तो इसका मतलब x plus y plus z equal to hundred, क्योंकि मेरे पास सौ कॉइन है। अब अगर ये बोले कि आपको जो सौ कॉइन है, इन सौ कॉइनों का जो टोटल रुपीस आ रहा है वो आ रहा है एक हज़ार रुपया, एक हज़ार रुपया। तो एक हज़ार रुपया मुझे वैल्यू दी हुई है, तो अगर मेरे पास बीस पैसे एक्स हैं तो मैंने आपको बताया कि बीस पैसा किसके बराबर होता है, एक बटा पाँच के। तो इसका मतलब अगर मेरे पास एक्स बीस पैसे होंगे तो इसके कितने हो जाएंगे, एक्स बाय फाइव प्लस पचास पैसा कितना होता है, एक बटा दो, पचास बटा सौ करेंगे, पचास पैसा कितने रुपए के बराबर होता है, आधे रुपए के बराबर होता है। तो y अगर मेरे पास कॉइन है तो ये कितना हो जाएगा, y बाय टू। पच्चीस पैसे के कॉइन मेरे पास जेड है, पच्चीस पैसा कितने के बराबर होता है, एक बटा चार के, तो ये हो गया जेड बाय फोर। आइए आपको मेरी बात समझ में, तो आपकी दो इक्वेशन बन जाएगी जिससे आप आंसर निकाल लेंगे। कोई दिक्कत आपको इस क्वेश्चन में? ऐसे क्वेश्चनों में आपको सबसे पहले तो संख्या दे देगा कि आपके पास कितने बीस पैसे और पच्चीस पैसे के कॉइन हैं, और उसके बाद आपको उस संख्या कितने कॉइन है ये दे देगा, और बाद में ये दे देगा कि उन कॉइनों की टोटल मिला के वैल्यू कितनी है। तो वैल्यू के लिए आपको मालूम है पैसे को रुपये में बदलना होगा। बीस पैसे को अगर रुपये में बदलेंगे तो एक बटा पाँच के बराबर होगा, और अगर बीस पैसे मेरे पास एक्स हैं तो वो कितने हो जाएंगे, एक्स बाय फाइव। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे आइए, अगला क्वेश्चन इन्होंने बोला है sum of the two digit number, sum of the two digit number and the number obtained by reversing the digit is 165। इन्होंने बोला कि आपके पास दो डिजिट नंबर, अगर हम दो डिजिट नंबर और उसका जो रिवर्स है उन दोनों को जोड़ेंगे तो हमें 165 मिलेगा। तो इसका मतलब हमारे पास original number ten x plus Y है और इसको रिवर्स कर देंगे तो क्या आ जाएगा, टेन वाई प्लस एक्स। ठीक है, इन्होंने यही बोला है कि आपके दो डिजिट नंबर को अगर हम रिवर्स कर दें और उन दोनों का सम कर दें तो हमें 165 मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे डिजिट को नहीं करना है, यहाँ पे नंबर को ही रिवर्स करने के बाद जो आया है उन दोनों नंबर को जोड़ने पे आपको 165 मिल रहा है। तो इसका मतलब ये हो जाएगा eleven x plus y equal to one sixty five. तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 15। कोई दिक्कत? तो आपकी पहली इक्वेशन आ गई x plus y equal to fifteen. Original number आपका क्या है, ten x plus y, reversing the digit पे क्या मिला, टेन वाई प्लस एक्स, और एक्स प्लस वाई की वैल्यू आपको कितनी मिल गई, 15। आगे देखिए, इन्होंने बोला if the digits differ by 3, अगर डिजिट जो हैं वो एक दूसरे से 3 का डिफरेंस रखते हैं। अब देखिए, अगर मेरे पास नंबर एक्स वाई था जिसको मैंने ओरिजिनल नंबर को टेन एक्स प्लस वाई लिया था, तो इसका मतलब मेरा नंबर होगा एक्स वाई। तो इन्होंने बोला कि जो डिजिट का डिफरेंस है वो 3 का है, तो x minus y equal to three भी हो सकता है और वाई माइनस एक्स भी 3 हो सकता है। क्यों? क्योंकि हमें अभी नहीं पता कि एक्स बड़ा है कि वाई बड़ा है। ठीक है, तो आपको sum of the digits differ by 3 का मतलब ये हुआ कि आप x minus y equal to three भी ले सकते हैं और y minus x equal to three ले सकते हैं। और एक इक्वेशन हमारे पास पहले से मौजूद है x plus y equal to fifteen. ठीक है, तो ये इक्वेशन तो हमें लेनी ही है और इन दोनों इक्वेशन में से एक बार हम इस इक्वेशन को इसके साथ सॉल्व करेंगे और एक बार इस इक्वेशन को इसके साथ सॉल्व करेंगे। कहने का मतलब ये हुआ कि आपको एक बार x plus y equal to fifteen और x minus y equal to three को सॉल्व करना है और एक बार x plus y equal to fifteen और y minus x equal to three को सॉल्व करना है। तो हम सॉल्व करके देखते हैं। Two x equal to eighteen, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 9, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, nine minus x fifteen three, two x, x की वैल्यू नाइन आ गई, थ्री माइनस नाइन कितना हो गया आपका, माइनस सिक्स, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई, छः। अब इस पर आइए आप, आपको दिख रहा है कि x और एक में प्लस एक्स एक में माइनस एक्स से कट जाएगा, y प्लस वाई हो गया टू वाई, पंद्रह तीन अट्ठारह, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, 9। कोई दिक्कत?
Y की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन। अब y की वैल्यू नाइन आप अगर इसमें पुट करेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छः। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका number ten x plus y था, तो इससे अगर टेन एक्स प्लस वाई निकालेंगे तो आपको नाइन्टी सिक्स मिलेगा, और इससे अगर आप टेन एक्स प्लस वाई निकालेंगे तो आपको सिक्सटी नाइन मिलेगा। तो आपका नंबर नाइन्टी सिक्स भी हो सकता है और सिक्सटी नाइन भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ओरिजिनल नंबर हमारा टेन एक्स प्लस वाई था। यही इस क्वेश्चन में किया है, आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आगे देखिए, इन्होंने बोला कि denominator of the fraction is four more than twice of the numerator, ठीक है। इन्होंने बोला कि अगर किसी चीज़ का डिनोमिनेटर न्यूमरेटर के ट्वाइस से चार ज़्यादा है, ठीक है, and when both numerator and denominator is decreased by six, और जब हम दोनों में से छः घटाएंगे then denominator becomes twelve times the numerator, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से कर सकते हैं, तो मैं पहले आपको linear equation in two variable की तरीके से बताता हूँ। देखिए आप, आपको न्यूमरेटर मान लीजिए कि न्यूमरेटर आपके पास x है और डिनोमिनेटर आपके पास y है, तो आपके पास फ्रैक्शन क्या हुआ, x बाय वाई। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब इन्होंने बोला कि जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर के ट्वाइस से चार ज़्यादा है, तो डिनोमिनेटर मेरे पास कितना है, y, फोर मोर देन मतलब four plus twice of the numerator, twice of the numerator क्या हो गया, टू एक्स, न्यूमरेटर एक्स है, ट्वाइस क्या हो गया, तो एक इक्वेशन तो आपके पास ये आ गई, ठीक। उसके बाद इसने बोला, अगली इक्वेशन देखिए, इन्होंने, इन्होंने बोला कि अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को हम छः डिक्रीज कर दें, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, ये इक्वेशन आपको समझ में आ गई। हमें, हमने न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एक्स और वाई मान लिया, उसके बाद इन्होंने बोला कि डिनोमिनेटर जो है वो न्यूमरेटर के ट्वाइस से चार ज़्यादा है, तो वो हमने लिख दिया। अगला जो पॉइंट ये कह रहा है वो बोल रहा है कि अगर दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को अगर हम छः घटाएं, तो मैंने न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर लिख दिया और दोनों में से मैंने छः घटा दिया। अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से हम छः घटाएं तो हमारा डिनोमिनेटर जो है, अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से हम छः घटाएं तो हमारा न्यूमरेटर जो है वो twelve times of the numerator हो जाएगा। तो इसका मतलब अगर मेरा न्यूमरेटर एक्स है तो मेरा डिनोमिनेटर ट्वेल्व टाइम्स हो जाएगा, इसका मतलब ट्वेल्व एक्स हो जाएगा। और ये कब होगा, जब हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में से छः घटा दें। आई बात मेरी समझ में आपको यहाँ तक? यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई कि नहीं?
एक बार फिर से देखिए, इन्होंने सबसे पहले न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, जिसको हमने एक्स और वाई मान लिया, पहला इन्होंने बोला कि जो आपका डिनोमिनेटर है वो ट्वाइस ऑफ द न्यूमरेटर से चार ज़्यादा है। तो सबसे पहले तो हम इसे उस फॉर्म में बदल देते हैं। तो उस फॉर्म में बदलने का मतलब ये हुआ, इस y को इधर ले आइए तो ये हो गया टू एक्स माइनस वाई, और इस फोर को उधर ले जाइए तो ये हो गया माइनस फोर। देखिए आपका फॉर्म आ गया जिस फॉर्म में हम आंसर निकालते हैं। तो आपके पास एक इक्वेशन तो ये आ गई। हमें इक्वेशन हमेशा उसी फॉर्म में लिखनी है जिस फॉर्म में हम आसानी से सॉल्व कर सकें। और दूसरा जो इन्होंने बोला <clears throat> दूसरा जो इन्होंने बोला इन्होंने बोला अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में से छः घटा दें तो हमें मालूम है फ्रैक्शन हमारे पास एक्स बाय वाई था, दोनों में से अगर हम छः घटा देंगे तो हमारा जो न्यूमरेटर आएगा, हमारा न्यूमरेटर क्या था एक्स, जो भी न्यूमरेटर है उसका बारह गुना हमारा डिनोमिनेटर आता है, तो बारह गुना मतलब ट्वेल्व एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल, ट्वेल्व का इंटू इसमें, तो y minus six equal to twelve x minus six. कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, हमें मालूम है कि ये हो जाएगा आपका twelve x minus seventy two और ये हो जाएगा आपका वाई माइनस सिक्स। अब मैं y को उधर ले जाता हूँ तो हो जाएगा ट्वेल्व एक्स माइनस वाई, और इस बहत्तर को इधर ले जाऊँ तो मुझे मालूम है बहत्तर इधर चले जाएगा और बहत्तर में से छः जाएगा तो कितना बचेगा छाछठ। तो आपको एक इक्वेशन मिल गई twelve x minus y equal to sixty six, और एक इक्वेशन आपको मिली थी two x minus y equal to minus four. अब आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर दीजिए, आपको एक्स और वाई की वैल्यू मिल जाएगी। एक्स और वाई की वैल्यू मिलते ही वो आपसे पूछेगा कि फ्रैक्शन क्या था, तो फ्रैक्शन हमारा एक्स बाय वाई था। आप एक्स की वैल्यू यहाँ रख दीजिए, वाई की वैल्यू यहाँ रख दीजिए, आपका आंसर आ गया। ठीक है। दूसरा एक इंसान अगर सोचे तो वो एक तरीके से और इस सवाल को कर सकता है। कैसे? इन्होंने बोला कि डिनोमिनेटर जो है वो न्यूमरेटर से चार ज़्यादा है, ट्वाइस ऑफ द न्यूमरेटर। तो मैं मान लेता हूँ कि न्यूमरेटर मेरे पास मान लीजिए एक्स है, तो डिनोमिनेटर मेरे पास कितना हो जाएगा टू एक्स प्लस फोर, है कि नहीं? अगर न्यूमरेटर मेरे पास एक्स है तो डिनोमिनेटर मेरा ट्वाइस ऑफ द न्यूमरेटर से चार ज़्यादा है, तो मेरे को ये मिल गया। ठीक है, आपको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर आप अपने दिमाग में रख लीजिए। अब इन्होंने बोला कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से अगर मैं छः घटा दूं, तो डिनोमिनेटर मेरा ये था, न्यूमरेटर मेरा ये था, इनमें से छः घटा दूं तो जो मेरा न्यूमरेटर आएगा उसका बारह गुना, बारह गुना मतलब कि अगर मेरा न्यूमरेटर एक्स है तो ये मेरा ट्वेल्व एक्स होगा, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा। देखिए आपको घूम फिर के वही चीज़ मिली जो आप लिखते हुए आ रहे हैं, क्योंकि टू एक्स प्लस फोर को हमने पीछे अभी वाई माना था, जो मैंने यहाँ पे सीधे पुट कर दिया। तो आप डायरेक्ट इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको एक्स और वाई कुछ भी एक ही वेरिएबल है एक्स, सब देखिए आपका एक ही वेरिएबल है। मैंने y इसमें नहीं लिया क्योंकि मैंने y को सीधे टू एक्स प्लस फोर मान लिया और इसमें पुट कर दिया। ठीक है, तो आप किसी भी तरीके से सवाल सॉल्व करेंगे। यहाँ से आप x की वैल्यू निकाल लेंगे और x की वैल्यू अगर x की वैल्यू क्या है न्यूमरेटर, और उस x की वैल्यू में टू का इंटू करके चार जोड़ देंगे तो आपको डिनोमिनेटर मिल जाएगा। तो आप दोनों तरीके से ये सवाल कर सकते हैं जो आपको सही लगे। आगे देखिए, इन्होंने बोला five years hence, five years hence, hence मतलब होता है बाद में और बिफोर मतलब होता है पहले। तो फाइव ईयर हेंस मतलब पाँच साल बाद। ठीक है, उसके बाद इन्होंने बोला five years hence father's age will be three times of the son. पाँच साल बाद जो बाप की एज है वो बेटे की एज से पाँच गुना तीन गुना हो जाएगी। तो अगर, अगर मेरे बाप की एज या मेरे पिताजी की एज जो है वो प्रेजेंट समय में पाँच एक्स है और सन की एज वाई है, तो पाँच साल बाद फादर की एज कितनी हो जाएगी एक्स प्लस फाइव और सन्स की एज कितनी हो जाएगी वाई प्लस फाइव। ठीक है, अब इन्होंने बोला कि पाँच साल बाद फादर की एज जो है वो सन की एज का तीन टाइम होगी। तो फादर की एज मेरी पाँच साल बाद ये हो गई, सन्स की एज मेरे पास पाँच साल बाद ये हो गई, लेकिन मुझे मालूम है पाँच साल बाद फादर की एज तीन गुना हो जाती है, तो equal to three Y plus five. आई बात आपको मेरी यहाँ तक समझ में? प्रेजेंट एज एक्स और वाई है, पाँच साल बाद मेरे पिताजी की एज मेरे बेटे की एज से या लड़के की एज से तीन गुना बढ़ जाती है, तो तीन गुना या थ्री टाइम्स मतलब होता है थ्री इंटू, और थ्री इंटू मैंने वाई प्लस फाइव में पूरा क्यों किया, क्योंकि पाँच साल बाद मेरे लड़के की एज वाई प्लस वाई थी। ठीक है, अब इसको आप अगर चेंज करना चाहें तो ये क्या हो जाएगा, x minus three y, three five जब फिफ्टीन और माइनस फाइव हो गया टेन। देखिए आपकी फॉर्म आ गई A one x minus three y equal to ten. कोई दिक्कत? एक इक्वेशन तो आपके पास आ गई। दूसरा क्या बोल रहा है, हमें मालूम है फादर की एज हमने एक्स ले रखी है और सन की एज हमने वाई ले रखी है। अब ये बोल रहा है फाइव ईयर्स एगो, एगो मतलब पहले, हेंस मतलब बाद में। तो फाइव ईयर्स एगो बाप की एज कितनी हुई एक्स माइनस फाइव और लड़के की एज कितनी हुई वाई माइनस फाइव। अब इन्होंने बोला five years ago father's was seven times, तो पाँच साल पहले पिताजी की एज लड़के की एज की सात गुना थी, सात गुना ऐसे लिख दिया मैंने। अब देखिए आपको दो इक्वेशन मिल गई, पहली इक्वेशन हमने पहले निकाली थी और यहाँ से आपका निकल जाएगा x minus seven five equal to seven five जा thirty five minus thirty five plus five कितना हो गया माइनस थर्टी।
ठीक है, तो आपको एक इक्वेशन ये मिल गई, एक इक्वेशन पहले मिल गई, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करिए, एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लीजिए। फादर की एज प्रेजेंट एक्स हो गई और सन्स की एज प्रेजेंट वाई हो गई। अगर वो आपसे एक्स और वाई की वैल्यू निकलने के बाद वो आपसे ये पूछता what is the father's age after ten year, तो आप एक्स में दस जोड़ देते। क्यों? क्योंकि वो आपसे दस साल बाद पूछ रहा है और हमने प्रेजेंट एज को क्या माना था, एक्स। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे चले, आगे देखिए अगला क्वेश्चन ये बोल रहा है A and B are friends and their age is differ by two. हमारे पास ए और बी दो फ्रेंड हैं जिनकी एज दो साल की डिफर करती है। तो मैंने बोल दिया कि ए की एज एक्स है और बी की एज वाई है। ठीक है, तो इन्होंने बोला दोनों का डिफरेंस दो है, तो इसका मतलब एक्स माइनस वाई भी टू हो सकता है और वाई माइनस एक्स भी टू हो सकता है, क्योंकि मुझे पता नहीं है कि एक्स बड़ा है कि वाई बड़ा है। ठीक है, तो हमारे पास पहले तो ये दो इक्वेशन आ गई। आगे देखिए, ए के पिताजी डी हैं जो दुगना ओल्डर हैं, तो इसका मतलब जो डी है वो ए का दुगना है, तो इसका मतलब डी की वैल्यू कितनी हो गई, टू एक्स। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। And B is twice as old is B, A's father D is twice as old as A and B is twice as old as sister C. ध्यान से समझिएगा मेरी बात, B is twice as old as C, इसका मतलब जो आपका बी है वो सी का दुगना है। ट्वाइस एज ओल्ड एज मतलब टू सी। हमें मालूम है बी की वैल्यू कितनी है, वाई, तो सी की वैल्यू कितनी आ गई, वाई बाय टू। कोई दिक्कत आपको? ठीक है, अब इन्होंने बोला है the age of D and C differ by forty degree, तो डी और सी मेरे पास निकल गया, तो two x minus y by two equal to forty. ठीक है, two x minus y by two, D और सी का जो डिफरेंस है वो चालीस का है, तो two x minus y by two equal to forty. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत आपको? कोई दिक्कत नहीं। अब आप देखिए two x minus y by two equal to forty जो आपको दिख रहा है, <clears throat> two x minus y by two equal to forty जो दिख रहा है, सबसे पहले तो मैं इसे जनरल फॉर्म में लाऊं तो यहाँ पे मेरा दो एलसीएम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four x minus y equal to eighty.
ठीक है, ये टू का इंटू इधर हो जाएगा और ये टू का इंटू उसमें होगा तो फोर एक्स हो गया। तो आपको four x minus y equal to eighty मिल गया और एक आपके पास x minus y equal to two है और एक आपके पास y minus x equal to two है, क्योंकि डिफरेंस में हमें पता नहीं है ए और बी में से क्या ज़्यादा है। तो मैं आपको ये क्वेश्चन बता चुका हूँ, आप एक बार फोर एक्स माइनस वाई और एक्स माइनस वाई को लेके सॉल्व करिए, एक बार फोर एक्स माइनस वाई और वाई माइनस एक्स को लेके सॉल्व करिए, और दोनों को सॉल्व करने के बाद आपको जो एक्स और वाई की वैल्यू मिलेगी वही आपके ए और बी का आंसर होगी। यही इस क्वेश्चन में दिया गया है, आप आराम से इस क्वेश्चन को देखेंगे तो समझ जाएंगे। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत आपको? कोई भी दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे चलिए, अब आता है हमारे पास डिस्टेंस, स्पीड और टाइम के सवाल। तो मैं इसमें सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि किलोमीटर पर आवर को आपको मीटर पर सेकंड में चेंज करना हो तो आप पाँच बटा अट्ठारह का इंटू करते हैं, और अगर मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में चेंज करना हो तो आप अट्ठारह बटा पाँच का इंटू करते हैं। कहने का मतलब यह हुआ कि आपको अगर कोई बोले कि सौ मीटर पर सेकंड मेरा कितने किलोमीटर पर आवर के बराबर होता है, तो आपको कुछ भी नहीं करना, सौ में अट्ठारह बटा पाँच का इंटू कर देना है। अगर मैं यही पूछता कि बीस kilometre per hour metre per second में कितना होगा, तो आप बोलेंगे सर बीस में हम पाँच बटा अट्ठारह का इंटू कर देंगे, हमें आंसर मिल जाएगा। ठीक है, दूसरी चीज़ हमें ये समझनी है कि डिस्टेंस जो होता है वो हमेशा स्पीड और टाइम के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है। ठीक है, डिस्टेंस जो होता है वो हमेशा स्पीड और टाइम के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। दूसरी चीज़ आप ये समझिए, आपकी मान लीजिए कोई एक नदी बह रही है और इस नदी के बहाव की स्पीड जो है, इस नदी के बहाव की स्पीड जो है वो वाई है, ध्यान से समझिएगा, और आपका इसके ऊपर एक बोट है। अगर ये बोट पानी की दिशा में ही चल रहा है, अगर ये बोट पानी की दिशा में ही चल रहा है और इस बोट की स्पीड एक्स है, तो पानी की दिशा में चलने का मतलब ये हुआ कि दोनों जो ये है जुड़ जाएंगे, तो आपको जो मिलेगा एक्स प्लस वाई, इसको कहते हैं हम डाउन स्ट्रीम। क्या कहते हैं? डाउन स्ट्रीम। और डाउन स्ट्रीम का दूसरा नाम क्या हो सकता है? Boat flowing in the direction of the current. मतलब जिस दिशा में आपकी नदी बह रही है उसी दिशा में आपकी नाव चलेगी, तो आपकी स्पीड जो है वो उस वाले जो स्ट्रीम की स्पीड है उससे जुड़ जाएगी। तो मैं आपको क्या बता रहा हूँ सुनिए, अगर आपको बोट की स्पीड you दे रखी हो और स्ट्रीम और नदी की स्पीड अगर आपको v दे रखी हो, तो डाउन स्ट्रीम स्पीड कितनी हो जाएगी?
U plus V. Down stream मतलब उसी दिशा में चलना और अप स्ट्रीम मतलब उल्टी दिशा में चलना, और उल्टी दिशा में अगर आप चलेंगे तो आपकी स्पीड कितनी हो जाएगी, यू माइनस वी. अगली चीज़ हमें ये समझनी है कि स्पीड जो होता है उसकी यूनिट या तो किलोमीटर पर आवर या मीटर पर सेकंड होती है। डिस्टेंस जो होता है उसकी यूनिट किलोमीटर या मीटर होती है, और टाइम जो होता है उसकी यूनिट या तो आवर होती है या तो सेकंड होती है। ठीक है, इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई। तो आइए अब आप क्वेश्चन की तरफ और देखने की कोशिश करिए। इन्होंने बोला Ved travel 600 kilometre to home by partly train और पार्टली कार। इन्होंने बोला कि आपके पास 600 किलोमीटर की डिस्टेंस है जिसे उसने ट्रेन और कार से कवर किया, और कितना ट्रेन से कवर किया कितना कार से कवर किया ये आपको नहीं बताया। उसके बाद इसने बोला कि वो 8 घंटा लेता है अगर वो 120 किलोमीटर ट्रेन से चले और कार से वो बाकी की डिस्टेंस चले। दूसरी बार इसने बोला कि वो 20 मिनट ज़्यादा लेगा, 20 मिनट ज़्यादा लेगा अगर वो 200 किलोमीटर आपका ट्रेन से चले और कार से बाकी की चले। तो मैं सबसे पहले तो आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ, आपके पास टोटल डिस्टेंस कितनी दे रखी है, 600। ठीक है, आपके पास टोटल डिस्टेंस कितनी दे रखी है, 600, और आपको ट्रेन और कार की स्पीड निकालनी है। तो मैं मान लेता हूँ कि ट्रेन की स्पीड मेरे पास एस है, एस वन है, और कार की स्पीड मेरे पास एस टू है। ठीक है, हमें मालूम है कि 600 किलोमीटर मेरी पूरी डिस्टेंस है, जिसमें से पहले केस में वो 120 किलोमीटर ट्रेन से चला और बाकी का कितना बचा, 480 मेरे ख्याल से। ठीक है, 600 में से आप 120 घटाएंगे तो बाकी की जो 480 डिस्टेंस चली उसने वो कार से चली, और ये पूरा चीज़ करने में उसे 8 घंटा लगा। तो इसका मतलब तो यही हुआ कि आपको यहाँ पे जो ये 8 घंटा लगा है वो ट्रेन और कार का जो टाइम है वो लगा है। ट्रेन ने जि-, जितना समय लिया, कार ने जितना समय लिया, उन दोनों समय को अगर हम जोड़ दें तो हमें 8 घंटा मिल जाएगा। तो आप मुझे बता सकते हैं कि ट्रेन ने कितना समय लिया। अगर मेरी ट्रेन की डिस्टेंस 120 है और ट्रेन की स्पीड एस वन है तो मेरे ट्रेन ने कितना समय लिया होगा, 120 अपॉन एस वन। अगर मेरे कार ने 480 किलोमीटर चला और उसकी स्पीड एस टू है तो मुझे मालूम है कि डिस्टेंस अपॉन स्पीड आपको टाइम मिलता है। तो इसका मतलब 480 बटा S two equal to eight. यहाँ तक कोई दिक्कत?
यहाँ तक कोई दिक्कत आपको? तो आपको एक इक्वेशन तो पता चल गई, क्या? One twenty upon S one plus four eighty upon S two equal to eight. ठीक है, ये हो गया आपका एक केस। दूसरा केस जो है आपके सामने वो ये कह रहा है, वो ये कह रहा है कि अगर वो अब 200 किलोमीटर ट्रेन से चले तो बाकी की डिस्टेंस कितनी बच गई, 400। अगर वो 200 किलोमीटर ट्रेन से चले और बाकी की डिस्टेंस आपकी कार से चले तो वो 20 मिनट ज़्यादा लेता है। इसका मतलब 8 घंटे में वो 20 मिनट ज़्यादा ले रहा है। तो सबसे पहले तो मुझे बात है कि ये 20 मिनट जो है या तो मैं पूरा घंटे में बदल दूं या तो पूरा मिनट में बदल दूं। मुझे मालूम है कि पहली वाली इक्वेशन में मेरा जो 8 है वो घंटे में है, तो 20 मिनट को अगर आप घंटे में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा ये one by three. Twenty by sixty करेंगे तो आपको वन बाई थ्री मिल जाएगा और eight plus one by three करेंगे तो आपको मिल जाएगा twenty five by three hour. Eight plus one by three करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, twenty five by three hour. ठीक है, तो <clears throat> आपको ये चीज़ समझ में आई कि अगर ये 200 और ये 400 हो तो मुझे पच्चीस बटा तीन घंटा लगेगा। तो मुझे मालूम है इसकी स्पीड कितनी है, एस वन, क्योंकि ट्रेन की स्पीड हमने एस वन ली थी और कार की स्पीड हमने कितनी ली थी, एस टू। तो ये हो गया आपका two hundred upon S one plus four hundred upon S two equal to twenty five by three. यहाँ तक कोई दिक्कत? अब मेरे ख्याल से दो इक्वेशन दो अननोन आपके पास, इसका आंसर आप आसानी से निकाल लेंगे। देखिए क्वेश्चन कैसे किया है। पहली इक्वेशन इन्होंने आपको पहले ही बता दिया कि ट्रेन की स्पीड इन्होंने एक्स मानी है और कार की स्पीड इन्होंने वाई मानी है। ठीक है, तो पहले वाली केस में हमने देखा कि 120 किलोमीटर वो ट्रेन से चला था और बाकी की डिस्टेंस वो कार से चला था और टोटल घंटा कितना लगा था, 8। तो one twenty x upon four eighty upon Y को अब हमें जब भी, भी इस टाइप की चीज़ें आती हैं तो हमें इसको सॉल्व करने में दिक्कत होती है, ये हमें भी मालूम है। तो सबसे पहले तो मैं देख रहा हूँ कि 480, 120 और 8 ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कट जाएंगी। एट वन जा एट और एट फाइव जा forty, fifteen by x plus eight six जा forty eight, sixty by y equal to eight one जा एट। मैंने सारों में एट का डिवाइड कर दिया ऊपर। ठीक है, यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई, कोई दिक्कत?
तो ये तो हो गई आपकी एक इक्वेशन जो आपने निकाल ली। इसी तरीके से दूसरी इक्वेशन में इन्होंने बोला कि 200 किलोमीटर आपका उससे चलेगा और बाकी का डिस्टेंस वो कार से चलेगा। तो इसका मतलब यही हुआ कि 200 बटा एक्स प्लस 400 बटा वाई इक्वल टू, इन्होंने बोला 20 मिनट ज़्यादा, तो इसका मतलब 8 घंटा 20 मिनट, और 8 घंटा 20 मिनट को अगर आप चेंज करेंगे तो एट वन बाई थ्री होगा, जो ट्वेंटी फाइव बाई थ्री के बराबर आएगा। अब आप देख रहे हैं ये 25 को 25 से कम 25, 25 चौके 100, तो ये हो गया 16, 25 चौके 100 8, तो आपको आ गया eight by X plus sixteen by Y equal to one by three. दूसरी इक्वेशन भी आपको मिल गई। अब ऐसी इक्वेशनों को कैसे सॉल्व करते हैं वो आपको मालूम है। मान लीजिए आपको three by X minus two by Y equal to one दिया है और three by nine by X plus four by Y equal to nine दिया है और आपको ये ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो मैंने आपको बताया था कि वन बाय एक्स को आप यू मान लीजिए और वन बाय वाई को आप वी मान लीजिए। तो पहले यू और वी की वैल्यू निकाल लीजिए। यू और वी की वैल्यू निकालने के लिए ये वाली चीज़ आपकी किस में बदल जाएगी, ये हो जाएगा आपका three U minus two V equal to one और ये हो जाएगा आपका nine U plus four V equal to nine. U और वी की वैल्यू हम निकाल लेंगे क्योंकि ये आपकी जनरल इक्वेशन है। जनरल इक्वेशन से यू और वी की वैल्यू निकालेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे, एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू आपको मिल जाएगी। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे चलिए। अगला क्वेश्चन इन्होंने बोला है कि एक बोट जो है वो 32 किलोमीटर अप स्ट्रीम और 36 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम 7 घंटे में तय करती है। तो मैं आपको यहाँ पे बता दिया हूँ कि अगर मैं बोट की स्पीड को x मान लूँ और करंट की स्पीड को y मान लूँ तो मेरी डाउन स्ट्रीम स्पीड कितनी होगी, x प्लस वाई, और मेरी अप स्ट्रीम स्पीड कितनी होगी, x माइनस वाई। तो 32 किलोमीटर अगर 32 किलोमीटर अगर ये अप स्ट्रीम चलता है तो इसका मतलब 32 अपॉन एक्स माइनस वाई, ये स्पीड है और डिस्टेंस है। तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड करने का मतलब हुआ कि मैं क्या ले रहा हूँ, टाइम ले रहा हूँ। और दूसरा 36 डाउन स्ट्रीम, तो 36 अपॉन एक्स प्लस वाई, और दोनों का टाइम मिला के कितना दे रखा है, 7। तो आपको एक चीज़ समझ में आ गई कि जो ये वाली लाइन है इसका क्या बनेगा, 32 upon x minus Y plus 36 upon x plus Y equal to seven. कोई दिक्कत?
कोई दिक्कत नहीं। आगे इसने बोला, आगे इसने क्वेश्चन क्या बोला देखिए, इन्होंने बोला also it covers 40 kilometre upstream and 48 kilometre downstream in 9 hour. फिर इन्होंने दूसरी इक्वेशन भी दे दी जिसमें 40 किलोमीटर अप स्ट्रीम और 48 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम वो टोटल कितने समय में तय करता है, 9 घंटे में। पहले वाले में क्या था, 32 upon x minus y plus thirty six upon x plus y equal to seven. ये दो इक्वेशन हैं आपके पास, इन दोनों इक्वेशन से आप एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेंगे तो आपको speed of the boat in still water x है, स्पीड ऑफ द बोट मतलब कि एक्स, और स्पीड ऑफ द करंट जो है आपके पास वो है वाई। ठीक है, तो आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। और ये कैसे सॉल्व करते हैं ये मैंने आपको चीज़ बता रखी है। अगर आपको इसे सॉल्व करना हो तो आप देख रहे हैं one upon x minus y, one upon x plus y, one upon x minus y और वन अपॉन एक्स प्लस वाई आपको सब में दिख रहा है। तो मैं ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए क्या करता हूँ, ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए मैं one upon x minus y को एम मान लूँगा और one upon x plus y को मैं एन मान लूँगा। तो ये इक्वेशन मेरी चेंज हो जाएंगी। ये इक्वेशन किस में चेंज हो जाएगी देखिए, पहला जो आएगा आपके पास वो आएगा thirty two m plus thirty six n equal to seven, और दूसरी इक्वेशन जो है वो आएगी आपकी forty m plus forty eight n equal to nine. और इसमें एम क्या है, एम है आपका one upon x minus y और एन है आपका one upon x plus y, जो मैं पीछे बताया। अब आप इसमें से एम और एन की वैल्यू निकाल लेंगे, क्योंकि ये दो इक्वेशन सॉल्व करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हमने ऐसी इक्वेशनें बहुत ही पीछे सॉल्व कर रखी हैं। एम और एन की वैल्यू निकालने के बाद आप यहाँ पे पुट करेंगे तो आपको x माइनस वाई की एक वैल्यू मिल जाएगी और एक x प्लस वाई की वैल्यू मिल जाएगी, क्योंकि हमने ये चीज़ मानी है। अगर हम m की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो x माइनस वाई की वैल्यू मिल जाएगी, n की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो x प्लस वाई की वैल्यू मिल जाएगी। तो आपको दो इक्वेशन मिल गई। ठीक है, अब x माइनस वाई और x प्लस वाई की अगर आपको वैल्यू मिल गई तो आप x और y की वैल्यू निकाल लेंगे आराम से। तो ऐसे क्वेश्चनों को भी आप कर सकते हैं जो यहाँ पे मैंने आंसर में बताया है। ठीक, आगे चलें, आगे देखिए, इन्होंने बोला कि x जो है वो तीन घंटा लेता है, x takes three hour more than y to walk thirty kilometre. मतलब ये हुआ कि आपका जो x का टाइम है वो y के टाइम से तीन घंटा ज़्यादा है, ये दिया हुआ है आपको। ठीक है, और हम ये भी ले लेते हैं कि आपकी स्पीड ऑफ एक्स जो है वो एक्स है और स्पीड ऑफ वाई जो है वो आपके पास वाई है, किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और इन्होंने बोला कि दोनों ने डिस्टेंस 30 किलोमीटर चली तो एक्स जो है वो तीन घंटा ज़्यादा लेता है। तो इसका मतलब अगर मुझे टी एक्स निकालना हो तो अगर मेरी एक्स की स्पीड एक्स है और उसने टोटल डिस्टेंस 30 चली है तो मेरा टाइम कितना हो जाएगा, थर्टी अपॉन एक्स। और टी वाई मेरे पास कितना हो जाएगा, इसने भी डिस्टेंस 30 चली है और इसकी स्पीड वाई है तो thirty upon Y plus three. कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? तो ये तो आ गई आपकी पहली इक्वेशन, ठीक है। अब इस इक्वेशन में हम क्या करें कि हमारी सारी चीज़ें सही हो जाएं। तो हम देख रहे हैं कि हमें कुछ भी नहीं करना, हम करते हैं कि थर्टी बाय वाई को इधर ले जाते हैं तो आपको मिल जाएगा thirty one upon X minus one upon Y equal to three. यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई? मैं थर्टी बाय वाई को इधर ले गया, अब ये थर्टी यहाँ दोनों में इंटू है, यहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा तो ये हो जाएगा वन अपॉन टेन। तो आपको एक इक्वेशन मिल गई क्या, one upon X minus one upon Y equal to one upon ten. X क्या है, एक्स की स्पीड, वाई क्या है, वाई की स्पीड। अब इसने बोला अगर एक्स जो है वो अपनी स्पीड को दुगना कर दे, तो इसका मतलब अगर उसकी पहले स्पीड एक्स थी तो अब उसकी स्पीड कितनी हो गई, टू एक्स। अगर एक्स अपनी स्पीड को दुगना कर दे then he is ahead by one and half hour, तो वो जो वाई है उससे डेढ़ घंटा पहले ही पहुंच जाएगा। अहेड मतलब कि वो डेढ़ घंटा पहले ही पहुंच गया, ठीक है। अहेड मतलब क्या कि वो डेढ़ घंटा पहले ही पहुंच गया। कहने की बात ये हुई, अगर आपने x की स्पीड को दुगना कर दिया तो आपका जो टी एक्स का टाइम आएगा वो आपके y वाले टाइम से डेढ़ घंटा पहले ही पहुंच गया, तो टी एक्स जो है वो हो जाएगा T Y minus three by two. यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई? नहीं समझ में आई तो फिर से देखिए। इन्होंने बोला कि x जो है वो 30 किलोमीटर चलता है और y भी 30 किलोमीटर चलता है, लेकिन x जो है वो तीन घंटा ज़्यादा लेता है। तो तीन घंटा ज़्यादा लेता है का मैंने बता दिया कि T X equal to T Y plus three, जिससे आपने thirty upon X equal to thirty upon Y plus three कर दिया और आपका एक इक्वेशन आ गई एक्स और वाई की। दूसरा इसने बोला कि अगर आपकी स्पीड को ये दुगना कर दे तो जो आपका टी एक्स का टाइम आएगा वो वाई से डेढ़ घंटा पहले ही पहुंच गया, तो इसका मतलब जो वाई का टाइम होगा उसमें से आप डेढ़ घंटा घटा देंगे। अब हमें मालूम है कि अब हमारी टी एक्स की स्पीड कितनी है, टू एक्स, और डिस्टेंस कितना है, थर्टी। तो इसका मतलब ये हो गया thirty upon two x equal to y की स्पीड में कोई चेंज नहीं हुआ, thirty upon y minus three by two. ये आ गई मेरे पास दूसरी इक्वेशन। अब ऐसी इक्वेशनों को कैसे सॉल्व करना है, आप एकदम अब चैप्टर के लास्ट में आ चुके हैं, तो बार-बार मुझे इन इक्वेशनों को सॉल्व करना उचित नहीं लग रहा है, क्योंकि आप खुद ही समझ रहे हैं कि इनमें वन अपॉन एक्स को यू और वन अपॉन वाई को वी मान के हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो आप बस ये देख लीजिए, देखिए आपका एक आ गया ten upon x minus ten upon y equal to one, और एक आ गया आपका थर्टी अपॉन वाई आपका क्या है, T y, thirty upon two x आपका क्या है, टी एक्स, और वन एंड हाफ आपका क्या है, थ्री बाय टू। तो आप देख रहे हैं टी वाई की वैल्यू क्या आ रही है, T x plus three by two. इसका मतलब ये हुआ कि जो टी एक्स का टाइम होगा उससे डेढ़ घंटा बाद आपका वाई पहुंचा होगा। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? और थर्टी अपॉन टू एक्स क्यों लिखा है, क्योंकि वहाँ क्वेश्चन में उन्होंने बोल रखा है कि एक्स ने अपनी स्पीड को दुगना कर दिया। यहाँ तक दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे आइए, अब इस क्वेश्चन को देखिए आप। <clears throat> ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा नहीं, लेकिन तभी भी आप इसे समझ लीजिए। इन्होंने बोला कि अगर कोई गाड़ी है, अगर कोई गाड़ी है वो 30 किलोमीटर चलने के बाद उसके अंदर कोई डिफेक्ट आ जाता है और वो अपनी स्पीड को चार बटा पाँच तक कम कर देती है, <clears throat> reduced to four by five, उसने अपनी स्पीड को कम कर दिया। तो इसका मतलब तो यही हुआ कि अगर उसकी स्पीड पहले पाँच रही होगी तो चार का पाँच का चार बटा पाँच कितना होगा, चार। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरी ओरिजिनल स्पीड फाइव एक्स है तो स्पीड जो रिड्यूस्ड स्पीड होगी वो मेरी कितनी हो जाएगी, फोर एक्स। चार बटा पाँच of the original speed, four by five of the original speed. अब यहाँ पे डिनोमिनेटर में मुझे पाँच मिल रहा है, इसीलिए मैंने ओरिजिनल स्पीड को फाइव एक्स ले लिया। तो यहाँ पे फाइव एक्स अगर आप रखेंगे तो पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा और आपकी रिड्यूस्ड स्पीड आ जाएगी फोर एक्स। यहाँ तक दिक्कत?
कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो आपको फाइव एक्स और फोर एक्स ओरिजिनल स्पीड और रिड्यूस्ड स्पीड पता चल गई। अब देखिए क्या बोल रहा है ये। ये बोल रहा है कि अगर मैं 30 किलोमीटर ओरिजिनल स्पीड से चलूं और उसके बाद मेरी गाड़ी में कोई डिफेक्ट आ जाए, उसके बाद मैंने जो डिस्टेंस कवर करी वो मैंने फोर एक्स स्पीड से अगर मैं करता हूँ तो मैं अपनी डेस्टिनेशन पे 45 मिनट लेट पहुँचता हूँ, 45 मिनट लेट पहुँचता हूँ। इसका मतलब अगर उसकी ओरिजिनल टाइम टी होगी तो अब वो टी प्लस फोर्टी फाइव मिनट पे पहुँचेगा। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई। दूसरा क्वेश्चन ये इसी में बोल रहा है कि अगर जो एक्सीडेंट है वो आपका 18 किलोमीटर दूर पे हो तो 30 में 18 जोड़ देंगे तो आपको मिल जाएगा 48, ठीक है। या मैं ये कहूँ कि ये मेरा 18 है और ये मेरा 30 है, ठीक। तो मैं क्या कह रहा हूँ आप इस चीज़ को समझिए। पहली बार इन्होंने कहा कि आपने 30 किलोमीटर इससे चला और बाकी की डिस्टेंस आपको पता नहीं है, उसको आपने वाई ले लिया और 30 किलोमीटर की डिस्टेंस ये ओरिजिनल स्पीड से चला और उसके बाद ये रिड्यूस्ड स्पीड से चला। दूसरी बार में ये कह रहा है कि अगर 30 किलोमीटर पे आपका एक्सीडेंट ना होके 18 किलोमीटर आगे हो तो इसका मतलब अब इतना भाग ये ओरिजिनल डिस्टेंस कितना फाइव एक्स से कवर कर रहा है और उसके बाद y माइनस एटीन मैंने इसलिए लिया क्योंकि y में से मेरा 18 कट गया। अब एक्सीडेंट जो है वो मेरा 30 किलोमीटर पे नहीं, 30 किलोमीटर से 18 किलोमीटर आगे हो रहा है, तो अब y माइनस एटीन डिस्टेंस कौन चलेगा, फोर एक्स। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई। और हमें क्वेश्चन में बोल रखा है कि पहली बार अगर 30 किलोमीटर पे एक्सीडेंट होता है और उसकी स्पीड रिड्यूस होती है तो वो अपनी डेस्टिनेशन पे 45 मिनट लेट पहुंचेगा, और अगर 18 किलोमीटर आगे होता है तो वो अपनी डेस्टिनेशन पे 36 मिनट लेट पहुंचेगा। यहाँ तक कोई दिक्कत? अब हमें मालूम है कि ये जो टाइम का डिफरेंस आ रहा है ये इस 18 के कारण आ रहा है, <clears throat> क्योंकि ये 18 की स्पीड पहले वो फोर एक्स से चल रहा था और अब ये 18 की स्पीड वो फाइव एक्स से चल रहा है। क्यों? क्योंकि पहले आपकी जो एक्सीडेंट हुई थी वो 30 किलोमीटर पे ही हो गई थी और अब आपकी एक्सीडेंट जो है वो 48 किलोमीटर पे हो रही है। इसका मतलब पहले के जो 18 किलोमीटर थे वो फोर एक्स की स्पीड से चल रहा था और अब के जो 18 किलोमीटर हैं वो फाइव एक्स की स्पीड से चल रहा है। तो अगर मैं इन दोनों टाइम का डिफरेंस निकाल लूँ तो मुझे पता चल जाएगा कि कितना टाइम का डिफरेंस आएगा। तो मेरा कहने का क्या मतलब है, देखिए एटीन, एटीन मैंने क्यों लिया, क्योंकि यही एटीन के कारण हमें ये डिफरेंस देखने को मिल रहा है टाइम का। तो eighteen upon four x minus eighteen upon five x equal to, अब देखिए एटीन अपॉन फोर एक्स मतलब क्या हो गया, टाइम अठारह किलोमीटर डिस्टेंस और four x speed, distance upon speed कितना होता है टाइम। तो T one minus T two आपको करना है, तो टी प्लस फोर्टी फाइव में से टी प्लस थर्टी सिक्स घटाएंगे तो नौ मिनट मिलेगा, और नौ मिनट का मतलब होता है नौ बटा साठ। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? तो इस क्वेश्चन में इन्होंने कहा क्या है, आप एक बार फिर से समझिए। इन्होंने बोला कि अगर कोई गाड़ी अपनी स्पीड से चल रही है और 30 किलोमीटर के बाद उसका एक्सीडेंट होता है जिससे वो अपनी स्पीड को चार बटा पाँच कम कर देती है, तो चार बटा पाँच का मतलब यही हुआ कि अगर ओरिजिनल स्पीड मेरे पास पाँच रही होगी तो रिड्यूस स्पीड मेरे पास कितनी हो जाएगी, चार। तो मैंने, क्योंकि मुझे ओरिजिनल स्पीड पता नहीं है तो मैंने फाइव एक्स और फोर एक्स मान लिया, ठीक है। अब 30 किलोमीटर पे अगर आपका एक्सीडेंट होता है, 30 किलोमीटर पे अगर आपका एक्सीडेंट होता है तो आपको जो टाइम लगता है वो 45 मिनट ज़्यादा लगता है, और अगर 48 किलोमीटर पे आपका एक्सीडेंट होता है तो जो टाइम लगता है वो आपको 36 मिनट ज़्यादा लगता है। तो मैं देख रहा हूँ कि जो 30 में 18 जुड़ा है उसी के कारण, क्योंकि उस 18 में ही वो पहले वो स्पीड फोर एक्स से चल रहा था और अब वही 18 की स्पीड वो फाइव एक्स से चल रहा है, तो ये 18 किलोमीटर की डिस्टेंस जो है जिसमें जो वो अलग-अलग स्पीड से चल रहा है उनके डिफरेंस को ही इन्होंने यहाँ पे दिखाया है। तो आपने देखा eighteen by four x minus eighteen by five x equal to nine by sixty आ गया, ठीक है। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई, कोई दिक्कत यहाँ तक? तो आपने देखा eighteen by four x minus eighteen by five x equal to nine by sixty आपका आ गया। नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन टू जा एटीन, टू बाहर निकला, five minus four upon one twenty x equal to one by sixty, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत? ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी और एक्स की वैल्यू आ गई छः, एक्स की वैल्यू छः आ गई तो आपको ओरिजिनल स्पीड कितनी है फाइव एक्स, तो इसका मतलब सिक्स फोर जा फाइव सिक्स जा थर्टी, तो thirty kilometre per hour, thirty kilometre per hour जो है वो आपकी ओरिजिनल स्पीड है जो मैंने यहाँ पे निकाल के आपको बताई। अब आप आगे देखिए, हमें पता चल गया हमें पता चल गया कि 30 किलोमीटर की डिस्टेंस इसने 30 किलोमीटर पर आवर से करी और बाकी की जो वाई डिस्टेंस है वो उसने किससे कवर करी, फोर एक्स से, और फोर एक्स मतलब कितना हुआ, 24 किलोमीटर पर आवर। यहाँ तक दिक्कत। और इन्होंने टाइम कितना लिया है, T plus forty five minute, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत किसी चीज़ में? हमने ओरिजिनल स्पीड और ये वाली स्पीड निकाल ली, हमें T plus forty five time भी पता है और ये भी चीज़ें हमें पता है, ठीक है। दूसरा जो हमारा चीज़ दिया हुआ था वो दिया हुआ था 48 पे, तो इसका मतलब ये 48 लिए थे हम लोग और ये y माइनस एटीन लिए थे, और यहाँ पे हम लोग इसको 30 किलोमीटर पर आवर लिए थे और इसको 24 किलोमीटर पर आवर, जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था या जो हम अभी तक पढ़ते हुए आए, ठीक है। तो आपको ओरिजिनल, ओरिजिनल स्पीड निकालने आ गया, कैसे निकला, कैसे क्या हुआ, ये चीज़ें आपको समझ में आई। कुल मिला के बात ये थी कि आपके 30 किलोमीटर की डिस्टेंस पे अगर एक्सीडेंट हुआ तब आप 45 मिनट लेट हुए, और जब वही आपका एक्सीडेंट थोड़ा सा आगे 18 किलोमीटर आगे हुआ तब आप 36 मिनट लेट थे। तो इसका मतलब इस 18 किलोमीटर के कारण ही 45 मिनट और 36 मिनट का डिफरेंस आ रहा है। ये 18 किलोमीटर पहले वाले केस में वो फोर एक्स की स्पीड से चल रहा था और दूसरे वाले केस में फाइव एक्स की स्पीड से चल रहा था। तो इसीलिए आपने eighteen upon four x upon eighteen upon five x equal to, अब क्योंकि मैं टाइम को माइनस कर रहा हूँ तो 45 में से 36 माइनस करेंगे तो नौ बाय साठ आएगा। एक्स की वैल्यू यहाँ से छः निकली तो ओरिजिनल स्पीड आपके पास हो गई 30 और रिड्यूस स्पीड आपके पास हो गई 24। ये तो हो गया आपको स्पीड निकालने का। मान लीजिए आपसे उसने क्वेश्चन पूछा कि हमें डिस्टेंस भी बताओ, टोटल डिस्टेंस कितनी है, जो इस क्वेश्चन में पूछा गया। तो आप देख रहे हैं, ध्यान से समझिएगा कि ये 30 किलोमीटर की डिस्टेंस को फाइव एक्स से चला और वाई किलोमीटर की डिस्टेंस को फोर एक्स से चला, तब इसको T plus forty five minute लगे, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से समझिएगा, जब मैं टाइम लिखूं तो ये हो जाएगा थर्टी अपॉन फाइव एक्स की वैल्यू हम लोग निकाल रखे हैं थर्टी, Plus y upon four x की वैल्यू हम लोग निकाल रखे हैं ट्वेंटी फोर, क्योंकि हमें एक्स की वैल्यू छः मिली थी। आपका दोनों टाइम यहाँ पे जुड़ गया और दोनों टाइम जुड़ के कितना आ गया, T plus forty five minute को हम क्या लिख सकते हैं, पैंतालीस बटा साठ, ये हो जाएगा आपका कितना, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, ट्वेल्व फाइव जा sixty, three by four, T plus three by four आपका आ गया। अब मुझे अगर y पता चल जाए तो मैं थर्टी प्लस वाई बोल दूंगा कि मेरे पास टोटल डिस्टेंस है जो मुझे सामने दिख रही है। तो मुझे y पता करने के लिए इस t को गायब करना होगा। तो मैं क्या करूँगा कि मेरा t गायब हो जाए। देखिए आप, आपको थर्टी बाई थर्टी तो हो गया one plus y upon twenty four equal to thirty plus thirty हो गया one plus y upon twenty four equal to t plus three by four आपको दिया है। ये जो हमने अभी पीछे सॉल्व किया उसमें थर्टी बाई थर्टी को बस मैंने वन रख दिया। आगे देखिए, हमें मालूम है ये टाइम जो है ये वो रहा होगा जब वो पूरी जो डिस्टेंस है वो फाइव एक्स से कवर किया होगा, लेकिन इन्होंने बोला कि एक्सीडेंट होने के कारण उसको पैंतालीस मिनट देर लग गया। तो इसका मतलब ये वाला जो टाइम है ये ओरिजिनल टाइम है, ओरिजिनल टाइम है जब एक्सीडेंट नहीं हुआ होगा। तो अगर एक्सीडेंट नहीं हुआ है तो तीस और वाई वाली जो डिस्टेंस है वो पूरी की पूरी कौन चल रहा है, फाइव एक्स। क्योंकि एक्सीडेंट हुआ तो इसीलिए हमने वाई अपॉन ट्वेंटी फोर लिया जो वाई अपॉन फोर एक्स है। तो हम इस क्वेश्चन को ये भी लिख सकते हैं one plus y upon twenty four equal to t की वैल्यू मैं क्या ले लूँ, थर्टी प्लस वाई मेरे पास टोटल डिस्टेंस हो गई और ओरिजिनल स्पीड मेरे पास कितनी हो गई, थर्टी। फाइव एक्स मेरी ओरिजिनल स्पीड थी तो फाइव एक्स की वैल्यू हमने थर्टी निकाली थी, प्लस थ्री बाय फोर। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत? मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं। और अब ये क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखें तो इस क्वेश्चन में केवल एक ही वेरिएबल है y, इस क्वेश्चन में केवल एक ही वेरिएबल है y। अब आप अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। थ्री बाय फोर को पहले माइनस वन उधर ले जाइए, फिर उसके बाद थर्टी प्लस वाई को इधर लाइए, एलसीएम निकालिए और y की वैल्यू निकाल लीजिए। तो आपकी y की वैल्यू यहाँ से आएगी नब्बे। ये जो y की वैल्यू आएगी ये आपकी टोटल डिस्टेंस नहीं है, टोटल डिस्टेंस आपकी थर्टी प्लस वाई है। तो थर्टी प्लस नब्बे कितना हो गया, एक सौ बीस, और यही आपको यहाँ पे करके दिखाया है। ठीक है, मैंने आपको ये क्वेश्चन बता दिया है, आप इसको अपने हिसाब से भी देखेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, आगे चले, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक?
अगले क्वेश्चन पे आइए। इन्होंने बोला area of rectangle reduced by nine if its length reduced by five unit and breadth increased by three unit. हमें मालूम है एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, एक्स वाई। अब इसने बोला एक्स वाई में ये अगर मैं एक्स को लेंथ मान लूँ और वाई को ब्रेड्थ मान लूँ तो मेरा एरिया क्या हो गया, एक्स वाई। अब इन्होंने बोला area of rectangle reduced by nine, तो इसका मतलब आपका एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना रिड्यूस हो गया, नाइन। और एरिया ऑफ रेक्टेंगल नाइन तब रिड्यूस हुआ जब आप लेंथ को पाँच यूनिट घटा देते हैं। तो लेंथ को पाँच यूनिट घटाना मतलब एक्स माइनस फाइव और ब्रेड्थ को तीन यूनिट बढ़ा देते हैं तो मतलब वाई प्लस थ्री। अब मैंने इन दोनों को इनटू में क्यों लिया, एक्स माइनस फाइव और वाई प्लस थ्री को, क्योंकि हम एरिया की बात कर रहे हैं। अगर हम इस तरफ एरिया ले रहे हैं तो हमें इस तरफ भी एरिया लेना होगा, इसीलिए हमने एक्स माइनस फाइव में वाई प्लस थ्री का इंटू किया। यहाँ तक समझ में आई मेरी बात? तो आप देख रहे हैं कि आपके पास इक्वेशन क्या निकल के आएगी, X Y minus nine equal to X minus five into Y plus three. अब आप इसे सॉल्व, सॉल्व करके एक्स और वाई की एक टर्म निकाल दीजिए, एक इक्वेशन तो आपकी आ गई। दूसरी इक्वेशन के लिए ज़रूर कुछ दिया होगा। देखिए इन्होंने बोला अगर अब हम लेंथ को तीन मीटर इंक्रीज़ कर दें, तीन यूनिट इंक्रीज़ कर दें और ब्रेड्थ को भी हम लोग दो यूनिट इंक्रीज़ कर दें, तब हमारा जो एरिया होगा वो सड़सठ, सिक्सटी सेवन यूनिट बढ़ जाएगा। तो एरिया मेरा कितना था, एक्स वाई कितना बढ़ गया, सिक्सटी सेवन। अब इनको कैसे सॉल्व करते हैं ये चीज़ मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, तब भी, भी आप देख लीजिए, X Y plus two X plus three Y plus six equal to X Y plus sixty seven आ जाएगा। मैंने इन दोनों को खोल दिया, एक्स वाई से एक्स वाई कैंसिल हो गया, तो आपको मिल जाएगा two X plus three Y equal to sixty seven minus six कितना हो गया, सिक्सटी वन। ठीक है, तो आपको दोनों इक्वेशन मिल जाएगी, दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व करिए, एक्स और वाई की वैल्यू निकालिए। अब उसके बाद अगर ये पूछता ओरिजिनल एरिया कितना है तो आप एक्स और वाई को इंटू कर देते, और अगर आपसे पूछा लेंथ कितना है तो एक्स और ब्रेड्थ कितना है तो वाई। ठीक है, आगे देखिए अगला क्वेश्चन जो ये दे रहा है वो आपको बोल रहा है कि एक मैन ने, एक आदमी ने अपनी जॉब शुरू करी कुछ मंथली सैलरी पे, ठीक है, और उसको फिक्स्ड इंक्रीमेंट मिलता है हर साल।
ठीक है, हर साल उसको एक फिक्स्ड इंक्रीमेंट मिलता है। A fixed increment every of his salary rupees fifteen hundred after five year of his service. एक बंदा अगर कोई काम शुरू करता है तो उसे कुछ मंथली सैलरी मिलती है और एक फिक्स्ड इंक्रीमेंट मिलता है हर साल। ठीक है, हर साल फिक्स्ड इंक्रीमेंट मिलता है और उसने चार साल की सर्विस में पंद्रह सौ रुपये कमाए। ठीक है, यहाँ तक मेरी बात समझ में आई। और अट्ठारह सौ रुपये उसने दस साल की सर्विस में कमाए। तो आपसे पूछा गया कि उसकी ओरिजिनल सैलरी कितनी है और उसका इंक्रीमेंट कितना है। एक तो उसकी ओरिजिनल सैलरी आ रही है और एक उसका इम्प्रीमेंट इंक्रीमेंट आ रहा है। तो सबसे पहले तो हमें ये समझना चाहिए कि जो ये पहली लाइन लिखी है ये क्या लिखी है। ये बोल रहा है कि एक आदमी अगर अपना जॉब स्टार्ट करता है तो उसे एक मंथली सैलरी मिलती है और एक फिक्स्ड इंक्रीमेंट मिलता है हर साल। ठीक है, तो इसका मतलब मान लीजिए उसकी मंथली सैलरी एक्स है और उसको जो इंक्रीमेंट मिल रहा है वो वाई का मिल रहा है। तो इन्होंने बोला कि चार साल की सर्विस में उसे पंद्रह सौ रुपये मिले, तो फिक्स्ड वाला जो अमाउंट है वो तो एक्स ही रहेगा और हर साल अगर उसका वाई बढ़ रहा है तो चार साल में कितना बढ़ जाएगा, फोर वाई, और कितना रुपया हो गया उसका, पंद्रह सौ। एक्स मेरी फिक्स्ड सैलरी है और वाई मेरी इंक्रीमेंट है जो मुझे हर साल मिल रहा है, तो चार साल में कितना इंक्रीमेंट हो जाएगा, फोर वाई। फिक्स्ड सैलरी आपकी एक्स ही है, पंद्रह सौ रुपया आपको मिल गया। दूसरा इसने बोला उसको अट्ठारह सौ रुपया मिलेगा अगर वो दस साल की सर्विस करेगा, तो इसका मतलब अट्ठारह सौ दस साल की सर्विस किया, फिक्स्ड सैलरी वही रहेगी और इंक्रीमेंट कितना हो गया, टेन वाई। आपके पास दो इक्वेशन आ गई, एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लीजिए, आपको फिक्स्ड सैलरी पता चल जाएगी और इंक्रीमेंट पता चल जाएगा कितना हुआ। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? आगे चलें, आगे देखिए। तो इस तरीके से आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हुआ और आपने सारी चीज़ें जो आपको दसवीं के हिसाब से आनी चाहिए वो सारी चीज़ों को आपने यहाँ पे समझा। और अब मेरे हिसाब से आपको linear equation in two variable में कोई दिक्कत नहीं होनी। कहने का मतलब बस यही है, आप जब यहाँ से लेक्चर पढ़ लें तो अपनी N C E R T की किताब या R D Sharma, R S Agarwal जिससे भी आप पढ़ रहे हैं, उन किताबों के अंदर जो क्वेश्चन दिए गए हैं उन्हें अब आप लगाने की कोशिश करिए। ठीक है, और जितना ज़्यादा आप प्रयास करेंगे, जितना ज़्यादा आप गणित करेंगे, आपको उतनी ज़्यादा चीज़ें अच्छी होती चली जाएंगी। ठीक है, तो इसी कामना के साथ हम आज का लेक्चर समाप्त करते हैं। आप लोग अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।